करिए। चले ना? ओके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो hydraulic machine and hydro power engineering, ठीक है ना? तो इसमें हम लोग पढ़ेंगे HYDRAULIC MACHINE के बारे में। HYDRAULIC MACHINE का मतलब ये हुआ कि लिक्विड की या तो या तो लिक्विड के पास लिक्विड के पास एनर्जी कम होगी, उसकी एनर्जी को हम बढ़ाना चाहेंगे, या तो ऐसा होगा लिक्विड के पास एनर्जी होगी और उस एनर्जी का हम इस्तेमाल करना चाहेंगे मैकेनिकल एनर्जी में बदलने के लिए। तो मेरी बात को ध्यान रखना, HYDRAULIC एनर्जी ये जो लिखा है HYDRAULIC MACHINE, ऐसी मशीनें, ऐसी मशीनें जो द्रव की ऊर्जा को बढ़ा देती है, उस पर मैकेनिकल वर्क करके, मतलब उस पर मैकेनिकली वर्क करके उसको रोटेट करके या दबा के प्रेस करके उसकी एनर्जी को क्या करती, बढ़ा देती। जैसे एक मौसमी लीजिए, मौसमी को क्या करिए आप दबाइए तो मौसमी के अंदर का जो जूस है वो बाहर आएगा, आएगा कि नहीं? तो इसी तरीके से इसका मतलब है कि मेरा हाथ एक प्रकार से क्या हो गया, मशीन हो गया, जिसने क्या किया, मौसमी के, मौसमी पर क्या किया, प्रेशर लगाया, और जो उसका, अ, कहने का मतलब छिलका है, जिसको हम बाउंड्री कह सकते हैं, उस बाउंड्री को डिस्प्लेस किया, डिस्प्लेस किया, उसके वॉल्यूम को कम किया, जिसके वजह से अंदर का प्रेशर डेवलप हुआ, और प्रेशर डेवलप होने से क्या हुआ, अंदर प्रेशर एनर्जी बढ़ गई। इसी तरीके से ऐसी मशीनें हैं जो लिक्विड को क्या करती, लिक्विड पर प्रेशर अप्लाई करती और उनके वॉल्यूम को कम करने का प्रयास करती, जिसकी वजह से प्रेशर डेवलप होता है, और इस प्रेशर की वजह से उसके अंदर क्या आ जाता है, एक प्रेशर एनर्जी डेवलप होती है। अब जब उसके पास एनर्जी आ जाती है तो प्रेशर डेवलप हो जाता है, जिसके कारण वो काफी ऊंचाई पे पानी पहुँच जाता है। सो that, या आप एक काम कर सकते हैं, किसी लिक्विड को आप रोटेट करा के, घुमाकर, किसी म-, ब्लेड की मदद से या किसी की मदद से आप उसको रोटेट करके आप क्या कर सकते हो, उसकी एनर्जी को बढ़ा सकते हैं। अब जब उसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी तो हम उसको ऐसे रास्ते से गुजारेंगे जिसका एरिया लगातार बढ़ता जाए, तो उससे होगा क्या, उसका प्रेशर बढ़ जाएगा। तो ये क्या थे, ये पंप थे। तो पंप क्या है आप समझ गए, वो भी एक HYDRAULIC MACHINE है। इसका काम है, पंप क्या करता है कि लिक्विड पर वर्क करता है, लिक्विड को एनर्जी देता है, मैकेनिकली वर्क करके विस्थापन या तो करेगा, या तो लीनियर डिस्प्लेसमेंट करेगा, या तो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट करेगा, और ऐसा करने से उसके अंदर एनर्जी क्या होगी, बढ़ेगी। ठीक, दूसरी चीज, या तो द्रव की ऊर्जा का इस्तेमाल करते हुए, द्रव के पास अगर एनर्जी है, उस एनर्जी को हम क्या करेंगे, मैकेनिकल एनर्जी में बदलेंगे, उसको हम लोग टरबाइन बोलते हैं। क्लियर? तो कहने का मतलब HYDRAULIC MACHINE में हम लोग ऐसी मशीनों के बारे में पढ़ेंगे जिनका संबंध द्रव से है, या तो द्रव से ऊर्जा लेकर उसको मैकेनिकल एनर्जी में बदलेंगी या द्रव को मैकेनिकल एनर्जी देकर उसकी HYDRAULIC एनर्जी को बढ़ा देंगी। तो इसमें बेसिकली हम दो तरह की बातें होंगी हम इस चैप्टर में, HYDRAULIC पंप और HYDRAULIC मशीन के बारे में बात होगी। बात क्लियर हो गई। इसके अलावा बात करें HYDRAULIC टरबाइन या HYDRAULIC पंप की, इसके अलावा कुछ डिवाइसेस के बारे में बात होगी। डिवाइसें, अब सवाल होता है कि डिवाइस क्या है। डिवाइस कोई मशीन नहीं है, ये मशीन का एक पार्ट है, मशीन का एसेसरीज है। जैसे आप कहते हैं पेन ड्राइव, तो कंप्यूटर की एक डिवाइस है, मतलब डिवाइस अपने आप वर्क नहीं करेगी जब तक कि इसको किसी मशीन या किसी सिस्टम में ना लगाया जाए। मेरी बात समझ में आई? जैसे नोजल को आप एक डिवाइस मानिए, ठीक इसी तरीके से आप जैसे तमाम कंप्यूटर के तमाम आपने देखा होगा कि अगर मैं, मैं कंप्यूटर आप पढ़ चुके हैं या कंप्यूटर से काफ़ी परिचित हैं, तो अगर बात करें तो जैसे माउस है, माउस एक क्या है, डिवाइस है, पॉइंटर डिवाइस है ना, इनपुट डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस, ये अपने आप काम नहीं करेंगे, लेकिन जब इनको मशीन में लगाएँगे तब ये वर्क करेंगे, तब ये अपने अपना फंक्शन को परफॉर्म करेंगे। मेरी बात समझ में आ गई होगी। तो हम कुछ HYDRAULIC डिवाइसों के बारे में भी पढ़ेंगे, क्लियर। जैसे HYDRAULIC ब्रेक, HYDRAULIC प्रेस हो गया, HYDRAULIC intensifier, sorry HYDRAULIC intensifier, HYDRAULIC accumulator, तो इन सब चीज़ों के बारे में भी हमको पढ़ना है। मतलब कुछ छोटी-छोटी मशीनें और कुछ HYDRAULIC मशीनें और HYDRAULIC डिवाइसों के बारे में भी पढ़ना है, क्लियर। तो HYDRAULIC इंटेंसीफायर हो गया, HYDRAULIC एक्यूमुलेटर हो गया, ये सब डिवाइसें हैं, तो इनके बारे में भी हमको क्या करना है, पढ़ना है। तो ये डियर, ये थोड़ी सी लंबी क्लास चलेगी, ठीक है ना, तो आपको परेशान नहीं होना है, मेरे साथ लगे रहना है। और क्योंकि से आपका एग्ज़ाम भी नज़दीक है, अगर हम लंबी क्लास नहीं लेंगे तो बिल्कुल ख़त्म नहीं हो सकता है ना, क्योंकि एक घंटे में ज़्यादा से ज़्यादा दस बारह क्वेश्चन होते हैं, आप जानते ही हैं। बीस क्वेश्चन हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा, इससे ज़्यादा कैसे होगा। क्वेश्चन को पढ़ना भी है, क्वेश्चन को सॉल्व भी करना है ना। तो मैंने एक नोट्स आपको प्रोवाइड कर दिया है, एक शार्ट नोट्स, HYDRAULIC मशीन का एक शार्ट नोट्स आपको प्रोवाइड कर दिया है। अगर आपने पढ़ा है तो उससे आप रिवाइज कर सकते हैं और उससे जितने भी क्वेश्चन है मोस्टली क्वेश्चन हो जाएँगे। इसके अलावा मैं बहुत जल्दी आपको ओपन चैनल फ्लो का भी एक शार्ट नोट्स आपको प्रोवाइड कर दूँगा। मान के चलिए कि कल नहीं परसों, परसों या नरसों, नरसों तक मैं आपको प्रोवाइड कर दूँगा, हैंड रिटन एक शार्ट नोट्स आपको प्रोवाइड कर दूँगा, ठीक है ना। तो इसलिए आप निश्चिंत रहिए, उसके लिए परेशान ना होइए, ठीक है ना। चलिए सर, आ, मैं, मैं अभी एफएम पूरा नहीं पढ़ा हूँ, क्या HYDRAULIC मशीन पढ़ सकता हूँ डायरेक्ट?
सर अभी एफएम पूरा नहीं पढ़ा हूँ, क्या HYDRAULIC MACHINE पढ़ सकता हूँ डायरेक्ट? देखो गोविंद निषाद जी, ऐसा है आपके ऊपर है, अगर आपने डिप्लोमा में पढ़ा है, कुछ आपकी समझ है तो ठीक है पढ़िए। अगर क्लास करोगे तो हो सकता है कुछ ऑप्शन आपको याद हो जाए, कुछ चीज़ें आपको याद हो जाएं, हो सकता है डायरेक्ट एग्जाम में यही क्वेश्चन आपको मिल जाए। तो क्लास अगर देख लोगे तो उम्मीद है कि जितने क्वेश्चन है इसी में से कोई ना कोई क्वेश्चन मिल जाएगा। अगर ये क्वेश्चन आपके गलत हुए तो समझ लीजिए कि फिर बेवकूफ़ी है। क्यों? क्योंकि ये क्वेश्चन आपकी नज़र से अगर गुजरे रहेंगे तो आंसर याद रहेगा एटलीस्ट। अगर इससे अलग आ गया तो कोई बात नहीं। तो अब लास्ट टाइम क्या करना पड़ता है, अगर कोई चीज़ नहीं समझ में आ रही तो उसको कम से कम ज़्यादा जो चीज़ें आ चुकी हैं एग्जाम में उसको याद कर लीजिए। जैसे कोई टॉपिक है, आपने समझ रहे हो कि इसमें टाइम लगेगा, लेकिन जो क्वेश्चन आ चुके हैं जेई और एई में, अगर हो सकता है न्यूमेरिकल छोड़ के जो छोटे-छोटे फैक्ट्स हैं उनको आप याद कर लीजिए तो भी बढ़िया है। क्योंकि अगर वो एग्जाम में आ गए और वो आपसे गलत हो गए तो आपको पश्चाताप होगा कि काश एक बार लेक्चर देख लिए होते, ये बड़ा आसान सा क्वेश्चन था, हो जाता। इसलिए आप लेक्चर देखिए और कोशिश करिए। और अभी अगर आपके पास अब वक्त तो बचा नहीं है क्योंकि रिवीजन करना है आपको, काफ़ी चीज़ें आपने पढ़ लिया है, काफ़ी चीज़ें आपने पढ़ लिया है। गुरुजी थोड़ा HYDRAULIC MACHINE कम आता है, जैसे आपने एफएम पढ़ाया है वैसे ही पढ़ाइएगा। देखिए मेरी पूरी कोशिश है कि मैं बेहतर कर सकूं, लेकिन जो बच्चे मेरे से पढ़े हैं कभी भी, उनको पता है कि HYDRAULIC MACHINE जितना आप एफएम को सोच रहे होगे आसान है, उतना HYDRAULIC MACHINE आसान नहीं। तो इस चीज़ को आप थोड़ा सा माइंड सेट करके चलिए, क्योंकि मशीनरी पार्ट और मशीन में बहुत सारे पार्ट्स होते हैं और हर पार्ट का अपना क्या है, एक पार्ट दूसरे पार्ट से क्या है कनेक्ट होता है, ठीक है ना। तो जिसकी वजह से हर पार्ट को अगर आप समझते हैं, हर पार्ट का वर्क क्या वो समझते हैं, तब जाके मशीन समझ में आता है। मशीन में बहुत सारे पार्ट हैं, उनका कॉम्बिनेशन है, एक दूसरे पे आधारित होते हैं, एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं। इसलिए HYDRAULIC MACHINE इतना इजी नहीं होता है जितना आप समझ सकते हो। जितना ओपन चैनल आसान है उतना आसान HYDRAULIC MACHINE नहीं है। मैं आपको पहले बताऊं, जितना एफएम आसान है उतना HYDRAULIC MACHINE आसान नहीं है, क्योंकि इसमें बहुत सारे फंक्शन है, हर चीज़ का रीज़न है। तो उसके लिए यूट्यूब पे मैंने क्लास छोड़ रखा है, बहुत डिटेल में लेक्चर है। अगर आप यहाँ से पढ़िए, शॉर्ट नोट्स भी दिया हूँ, आप यूट्यूब पे लेक्चर लेंगे तब आपको समझ में आएगी, तब HYDRAULIC MACHINE की एक समझ आपके अंदर डेवलप होगी। आ, इतना आसान नहीं जितना आप समझ रहे हैं कि हम उतना इजी में बता सकें, ठीक है ना। फिलहाल मैं पूरी कोशिश करूंगा, लेकिन अगर आप लेक्चर लेंगे तो काफ़ी फ़ायदा रहेगा, ये तो समझ में आ जाएगा कि चीज़ें क्या है, ठीक है ना, तो परेशान ना हो।
देखो विशाल, विशाल मैं बहुत अच्छा नहीं परफॉर्म कर पाता हूँ, मैं आपको पहले बता रहा हूँ, इतना ज़्यादा सिलेबस है, इतना ज़्यादा सिलेबस है विशाल, मैं आपको बताऊं, एफएम का आप देख ही रहे हो, मैं इतनी लंबी लंबी क्लासेस ना लिया होता तो शायद ना कवर कर पाता। आपको पता है, विधिवत तरीके से आपको पता है कि अगर इतनी लंबी क्लास मैं ना लूँ तो मैं नहीं कवर कर पाऊंगा जिस वे में मैं टीचिंग करना चाहता हूँ। इसीलिए अगर किसी बच्चे को थोड़ा ऑफलाइन में भी दिक्कत हो जाती कभी-कभी किसी टॉपिक में या छूट गया किसी वजह से, क्योंकि हर टॉपिक पिछले टॉपिक पे बेस्ड होता है, हर टॉपिक पिछले टॉपिक से कनेक्ट होता है। हाइड्रोलिक्स ऐसा सब्जेक्ट है जैसे सॉइल मैकेनिक्स, ठीक। तो ऐसे कंडीशन में हम लोग, हमने क्या किया, इसीलिए यूट्यूब पे सारे लेक्चर मैंने डाल रखे हैं। दो तीन लेक्चर कहीं मिस हैं, उसका भी मेरा प्रयास है कि हम जल्दी भी उसको भी डाल दें, पूरा प्रयास कर रहा हूँ ताकि बच्चों को, जो बच्चे एक बार पढ़ चुके हैं भूल जाते हैं या क्लास मिस हो गई किसी वजह से, तो मैं चाहता हूँ कि अगर उनके पास पैसा है तो पेड लेक्चर ले लें, नहीं है तो क्या करें, यूट्यूब पे मेरे लेक्चर अवेलेबल है वो देख लें। मैं एक डिप्लोमा की स्टूडेंट की समझ से पढ़ाया हूँ वहाँ पे, और अप टू कंपटीशन लेवल में जो कंपटीशन लेवल है उस तक, तक पहुँचने की कोशिश किया हूँ, ठीक है ना। तो चलिए कोई दिक्कत नहीं, आइए शुरू करते हैं। बहुत सारी बातें हो गई, हम पूरा कोशिश कर रहे हैं, फिलहाल आप परेशान होइए नहीं। तो चलिए, discharge through a single acting reciprocating pump, यहाँ पे लिखा है सिंगल रेसिप्रोकेटिंग पंप। अब सवाल उठता है कि रेसिप्रोकेटिंग पंप क्या है। रेसिप्रोकेटिंग पंप, रेसिप्रोकेटिंग का मतलब है आगे पीछे मोशन करना। जो गांव में आप जो देखते हो इसको रेसिप्रोकेटिंग पंप को हम पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Displacement pump, positive displacement pump बोलते हैं। तो ठीक है, तो मेरा कहने का मतलब, मेरी बात को आप समझिएगा बहुत ध्यान से। तो, अ, रेसिप्रोकेटिंग पंप को हम पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप के नाम से भी जानते हैं। किससे, किसके नाम से जानते हैं? पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप के नाम से भी जानते हैं, ठीक है ना। मेरी बात समझ में आ गई होगी आपको। चलो आइए सुनिए, तो कह रहा है कि सुनिएगा, तो हम कह रहे हैं सिंगल एक्टिंग रेसिप्रोकेटिंग पंप, मतलब आप ध्यान रखिए अगर आपसे पूछा जाता है रेसिप्रोकेटिंग पंप क्या है तो यह पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप है। पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप का क्या मतलब है? पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप का ये मतलब है कि इसमें क्या होगा, एक सिस्टम होगा, ध्यान रखना, एक इस तरीके से सिलेंडर होगा, सिलेंडर होगा, ठीक, सिलेंडर होगा और इसके, अब ध्यान देना, यहां पर आपका वाल्व लगा होगा। क्या लगा होगा? वाल्व। इसे हम बोलते हैं सक्शन वाल्व, इसे हम बोलते हैं डिलीवरी वाल्व। और इसमें क्या होगा आपका, यहां पर एक डियर आप कह सकते हैं कि यहां पर एक पिस्टन होगा। क्या होगा? पिस्टन होगा, और ये पिस्टन की रॉड होगी, क्लियर। और ये पिस-, ये जो है यहां पर डियर आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ देखिए अब क्या होगा, ये जो पिस्टन है, ये पिस्टन जो है सिलेंडर के अंदर रेसिप्रोकेट करेगा, मतलब सिंपल हार्मोनिक मोशन करेगा, आगे पीछे क्या करेगा, गति करेगा। ये जहाँ तक यहाँ तक आता है, यहाँ तक आएगा, तो इसको बोलते हैं इनर डेड सेंटर, और जहाँ इधर तक जाएगा तो इसको बोलते हैं आउटर डेड सेंटर, और इसके बीच की जो लेंथ है उसको हम स्ट्रोक लेंथ बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्ट्रोक लेंथ, ध्यान रखना। अब मेरे दोस्त, और ये यहाँ पर, यहाँ पर क्या होगा, इस तरीके से क्रैंक और कनेक्टिंग रॉड की मदद से कनेक्ट होगा, और ये हमारा नाच रहा होगा, जिसके कारण ये आगे पीछे क्या कर रहा होगा, मोशन कर रहा होगा। क्लियर? ये ऐसे रोटेट करेगा और ये आगे पीछे क्या करेगा, मोशन करेगा, ध्यान रखना, इसीलिए इसको रेसिप्रोकेट मोशन। अब क्या होता है कि जब ये यहाँ पे था, सुनिएगा, यहाँ पे था, जैसे इधर आया, जैसे इधर आया मेरे दोस्त, तो क्या हुआ, यहाँ पर ये संप लेवल है, क्या है, संप लेवल है, संप है। अब जब इधर इनर डेड सेंटर से जैसे इधर आया, इधर जैसे आया, तो यहाँ पर कुछ जगह खाली हो गई, कुछ जगह खाली हुई, वैक्यूम क्रिएट हुआ, जिसके कारण लिक्विड यहाँ से यहाँ पर आया। ये पहले क्या करता है, एक्सलेट करता है, पहले इसकी वेलोसिटी बढ़ती, फिर इसकी वेलोसिटी घटती है, फिर इसकी वेलोसिटी बढ़ती, फिर वेलोसिटी इसकी घटती है। एक्सलेट करेगा, फिर रिटार्डेशन होगा, फिर एक्सलेट करेगा, फिर रिटार्डेशन। यहाँ पर वेलोसिटी और यहाँ पर वेलोसिटी जीरो होती है और यहाँ पर मैक्सिमम होती है, ध्यान रखना। जैसे जैसे ये इधर आता है वैसे वैसे उसी स्पीड से, अगर ये एक्सलेट हो रहा है तो लिक्विड भी एक्सलेट करेगा, अगर ये रिटार्ड हो रहा है तो लिक्विड भी रिटार्ड करेगा, ये एक्सलेट कर रहा है तो लिक्विड भी एक्सलेट करेगा इधर, और रिटार्ड करेगा तो लिक्विड भी रिटार्डेशन में आएगा। क्लियर? अब देखिए होता क्या है मेरे दोस्त, ध्यान देना, ये जब नाचता रहता है, जब ये एक राउंड लगाएगा, देखिए यहाँ से जब ये यहाँ होगा, यहाँ पर ये पॉइंट यहाँ पर होगा, तो ये इनर डेड सेंटर पे होगा, और जैसे यहाँ पे आएगा तो ये जो हमारा पिस्टन है बीच में आएगा, जब ये यहाँ पर आएगा तो पिस्टन हमारा यहाँ आ जाएगा। मतलब जब एक साइकिल, इस हाफ साइकिल जब कंप्लीट करेगा तो ये सक्शन स्ट्रोक पूरा होगा, सक कर लेगा, क्या कर लेगा, सक। और जब जब इधर जाएगा तो ये क्या कर लेगा, डिलीवर कर लेगा। इसका मतलब टी टाइम में, टी टाइम मतलब एक चक्कर में, एक चक्कर में ये कितना, जितना पानी सक किया रहेगा उतना निकाल देगा, निकाल देगा, निकाल देगा। अब सवाल ये है कि टी टाइम में कितना लिक्विड सक करेगा, टी सेकंड, मान लो टी सेकंड में कितना लिक्विड, तो टी बाई टू टाइम में, टी बाई टू टाइम में सक करेगा और टी बाई टू टाइम में जो सक किया वो डिलीवर कर देगा। ठीक, जब सक करेगा तो ये वाल्व खुलेगा और जब इधर से प्रेशर लगेगा तो ये वाल्व खुलेगा, ये वाल्व बंद हो जाएगा। क्लियर? अब मेरे बात टी सेकंड में इसका एरिया की बात करें, इसकी एरिया की बात करें, ए है, और जो ये सक्शन स्ट्रोक है लेंथ एल है, तो कितना वॉल्यूम हुआ, ए एल। इसका मतलब है मेरे दोस्त ये हो गया इतना मीटर क्यूब। इसका मतलब है कि एक, एक चक्कर जब लगाएगा टी बाई टू टाइम में ए एल सक करेगा और टी बाई टू टाइम में ये क्या करेगा, डिलीवर कर देगा। मतलब जब एक चक्कर कंप्लीट किया तो कितना लिक्विड बाहर आया, कितना लिक्विड बाहर आया, तो आप कहेंगे ए एल लिक्विड बाहर आया। तो एक सेकंड में कितना लिक्विड आया, तो कहोगे ए एल अपान टी, इतना मीटर क्यूब पर सेकंड। और आप जानते हो वन अपान टी को हम लोग वन अपान टी को क्या बोलते हैं, स्मॉल एन, फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। क्लियर, क्लियर। इसका मतलब ये हो जाएगा मेरे दोस्त A L small N metre cube per second. लेकिन आप जानते हो अगर इसकी रोटेशन स्पीड एन हो, N RPM, RPM, N RPM क्या, rotation speed, rotational speed N RPM है। इसका मतलब है कि अगर हम इसको बदलना चाहें राउंड पर सेकंड में, ये क्या है आपका आरपीएस है, कह सकते हैं राउंड पर सेकंड कह सकते हो या हर्ट्ज कह सकते हो या सेकंड इनवर्स कह सकते हो, ठीक। इसको तो इसको लिखेंगे एन अपान सिक्सटी, सिक्सटी क्या लिखेंगे आरपीएस राउंड पर सेकंड। तो इसका मतलब अगर इसका आरपीएम दिया है राउंड, अ, एन आरपीएम मतलब रोटेशनल स्पीड दिया है एन आरपीएम, तो आप लिख सकते हैं A L N upon sixty. N क्या है, राउंड पर सेकंड है, तो ये हो जाएगा इतना मीटर क्यूब पर सेकंड। ये हो गया। तो एक सेकंड में कितना लिक्विड निकला, एक सेकंड में कितना लिक्विड बाहर गया, टी सेकंड में इतना लिक्विड बाहर गया, तो एक सेकंड में कितना गया, इसे कहेंगे L N upon sixty metre cube per second. यही क्या है मेरा डिस्चार्ज है, इसी को हम डिस्चार्ज बोलते हैं और this is known as the average discharge A L N upon sixty metre cube per second. Am right, clear हो गया। L N upon sixty metre cube per second. तो रेसिप्रोकेटिंग पंप से एवरेज जो डिस्चार्ज मिलता है एल एन अपान सिक्सटी मिलता है। अब देखिए इसे, इसे सिंगल एक्टिंग क्यों बोला गया? सिंगल एक्टिंग का मतलब है कि वन साइड, सिर्फ पिस्टन के एक साइड क्या रहेगा, लिक्विड रहेगा कंटेक्ट में। अगर मान लीजिए इसी को हम लोग ऐसा कर देते, इस साइड भी कर देते और इधर भी कर देते, तो इससे क्या होता मेरे दोस्त, ध्यान देना, इससे ये होता कि जब इधर आ रहा है तो इधर का लिक्विड सक होगा और इधर का लिक्विड डिलीवर होगा। जब इधर जाएगा तो इधर से सक्शन होगा और इधर से क्या होगा, डिलीवरी होगा। इसका मतलब अब क्या हो जाएगा, एक चक्कर में, एक चक्कर में दुगुना मिलेगा, मतलब यहाँ पे टू एल हो जाएगा, टू ए एल हो जाएगा, टू एल। इसका मतलब हो जाएगा अगर डबल एक्टिंग है, double acting, double acting reciprocating pump है, तो डबल एक्टिंग रेसिप्रोकेटिंग पंप आपका देता है two L N upon sixty metre cube per second. जहां की हमने क्या मान लिया, इस रॉड की एरिया को नेग्लेक्ट किया है। अगर इस रॉड की एरिया स्मॉल ए हो, अगर रॉड की स्मॉल एरिया ए हो, तब आपका आंसर हो जाएगा two A minus A L N upon sixty metre cube per second. ये क्या है, डबल एक्टिंग रेसिप्रोकेटिंग पंप का है। डबल रेसिप्रोकेटिंग पंप जो है इतना डिस्चार्ज देती है। अब देखिए हुआ क्या, अब मेरी बात को समझिएगा। जब लिक्विड इसमें आया, लिक्विड आया तो लिक्विड इसमें आ गया, ध्यान देना, लिक्विड इसमें मेरे दोस्त आ गया, इसमें लिक्विड आ गया। अब इधर आया, जब यहाँ पे पहुँचा तो देखिए यहाँ पर तो इधर क्या हो गया, लिक्विड भर चुका है, लिक्विड भर चुका है ना। अब क्या करेगा, पिस्टन फोर्स लगाएगा, मतलब प्रेशर लगाएगा। तो ये जो बाउंड्री है, ये देखिए लिक्विड है ना, ये लिक्विड है, ये लिक्विड इसमें भरा है। और पिस्टन जब दबाएगा तो जो हमारा ये बाउंड्री है, वो बाउंड्री क्या हो रही है, डिस्प्लेस हो रही, मतलब इसका वॉल्यूम घटेगा। और जब वॉल्यूम घटता है तो प्रेशर क्या होता है, बढ़ता है। उसी प्रेशर की वजह से लिक्विड राइज करेगा। इसीलिए इसको हम पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप बोलते हैं। जैसे आपने देखा होगा मुसम्मी वाली मशीन में, देखिए मुसम्मी वाली मशीन में क्या होता है, कुछ इसी टाइप का होता है। देखिए यहां पर इस तरीके से लगा होता है कुछ। अब देखिए हम इसमें क्या होता है, मुसम्मी जाता है, ये मुसम्मी है। जब इसको हम घुमाते हैं, इधर से मुसम्मी डालते हैं, जब इसको घुमाते हैं तो ये मुसम्मी क्या होता है, छोटा होता जाता है, छोटा। इसका मतलब है मुसम्मी पर चारों तरफ से क्या लग रहा है, प्रेशर लग रहा है। अब जब प्रेशर लग रहा है तो ये जो सिस्टम बाउंड्री है, जो ये बाउंड्री है, वो बाउंड्री क्या हो रही, छोटी हो रही, छोटी हो रही, छोटी। इसका मतलब अंदर बाउंड्री क्या हो रही, शिफ्ट हो रही, बाउंड्री क्या हो रही, शिफ्ट हो रही। बाउंड्री के शिफ्ट होने से वॉल्यूम क्या हो रहा है, कम हो रहा है। वॉल्यूम कम होने का मतलब अंदर का प्रेशर क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। और जब प्रेशर बढ़ता है उसी प्रेशर के कारण जूस क्या होता है, नीचे ऐसे आ जाता है और यहाँ पर आप गिलास में लेकर आप क्या करते हैं, पी लेते हैं। समझ रहे हैं ना मेरी बात? तो बाउंड्री यहाँ पर देखिए जो मुसम्मी है उसकी बाउंड्री क्या हो रही है, कम होती जा रही है, बाउंड्री उसकी डिस्प्लेस हो रही है, जिसके कारण वॉल्यूम कम हो रहा है और प्रेशर क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। तो ऐसे यहाँ पर अगर देखें तो यहाँ पर अगर मेरे दोस्त देखें तो ये जो मैं आपको यहाँ पर दिखाने की कोशिश कर रहा हूं, ये देखिए, ये आप देखें अगर ध्यान से तो इतना स्वेप्ट वॉल्यूम है, लेकिन जब पिस्टन इधर जाएगा तो ये जो बाउंड्री है वो बाउंड्री धीरे धीरे इधर जाएगी, जिसके कारण वॉल्यूम क्या हो रहा है, कम हो रहा है। वॉल्यूम कम होने से प्रेशर क्या होता है, बढ़ता है। इसीलिए इसको कहा गया पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप। तो आप ये कह सकते हैं रेसिप्रोकेटिंग पंप एक पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप है। सिंगल एक्टिंग का मतलब है पिस्टन के सिर्फ एक साइड लिक्विड होगा, डबल एक्टिंग का मतलब है पिस्टन के दोनों साइड क्या होगा, लिक्विड होगा। जब ये सक्शन करेगा, जब सक्शन होगा तो इधर पानी निकलेगा और जब डिलीवर करेगा तो इधर पानी निकलेगा। इसका मतलब सक्शन और during the suction and during the delivery stroke दोनों टाइम क्या होगा, डिस्चार्ज आपको मिलेगा। इसीलिए कहा जाता है कि double, uh, acting reciprocating pump single acting reciprocating pump का डबल डिस्चार्ज देता है।
Sump means, sump means ये होता है कि जहां से पानी क्या होता है, चढ़ता है, जहां से जो कुआं है, जहां से आप पानी क्या कर रहे हो, ले रहे हो, इसी को हम क्या बोलते हैं, संप लेवल बोलते हैं, जहां से पानी जा रहा है। मतलब एक कुआं हो सकता है, कुछ होता है, इसको बोलते हैं संप लेवल, यहां से पानी आएगा और ये आपका डिलीवरी पाइप। बोलो बात क्लियर हुई कि नहीं? जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए, ये बात क्लियर हुई? आप मेरे को जल्दी से बताइए, ये बात क्लियर हुई? फटाफट मेरे साथ कम्युनिकेट करिएगा, ठीक है, मेरे साथ कम्युनिकेट करिएगा, जल्दी से बताइए, ये बात क्लियर हुई? मेरे साथ कम्युनिकेट करिएगा, ठीक है ना। मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि मेरे साथ साथ रहिएगा और कम्युनिकेट करिएगा, ठीक है ना, ये मेरा रिक्वेस्ट है आपसे, ठीक है ना। आइए तो चलिए, इसमें आंसर क्या हो जाएगा, discharge through a single acting reciprocating pump, इसमें हो जाएगा एल एन अपान सिक्सटी, ठीक, याद रखना मीटर क्यूब पर सेकेंड, जहां एन क्या है, आरपीएम में दिया है, किसमें दिया है, आरपीएम में। अगर आरपीएस होगा तो सिर्फ एल एन अपान एल एन होगा, L N metre cube per second, इसका मतलब एन किसमें होगा, आरपीएस में होगा, ठीक है ना। तो जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें वो चीजें हम बताते चलेंगे। रेसिप्रोकेटिंग पंप समझ गए ना। अब ध्यान रखना, रेसिप्रोकेटिंग पंप के बारे में एक बात और बता दें कि रेसिप्रोकेटिंग पंप जो डिस्चार्ज देता है, जैसे अगर सिंगल एक्टिंग रेसिप्रोकेटिंग पंप की बात करें तो भाई साहब अगर इधर हम डिस्चार्ज दिखा रहे हैं तो याद रखना <coughs> जीरो से लेकर टी बाई टू टाइम तक ये कोई डिस्चार्ज नहीं देता, क्योंकि सक करता है, सक करता है। जीरो से टी बाई टू टाइम तक ये सक करता है, उसके बाद ये क्या करता है, डिस्चार्ज आपको देता है। और जो डिस्चार्ज देगा वो नॉन यूनिफॉर्म देता है, एक समान नहीं देता है। डिस्चार्ज देखिए क्या हो रहा है, पहले बढ़ता है, पहले बढ़ता है, फिर क्या होता है, मैक्सिमम होता है, फिर उसके बाद क्या होने लगता है, घटने लगता है। समझ रहे हैं ना मेरी बात समझ। फिर इसके बाद सक्शन होगा, फिर डिलीवरी होगा, फिर सक्शन होगा, डिलीवरी होगा। क्लियर? कहने का ये मतलब है कि जीरो से जब यहां से यहां आएगा तो सक करेगा, और जब यहां से यहां जाएगा तब वो डिलीवर करेगा। लेकिन यहां से यहां आता है जब, जब ऐसे हो, मतलब ये यहां से यहां जब जाता है तो डिस्चार्ज जो यहां पे मिल रहा होगा आपको, उसकी वैल्यू बढ़ती जाती है। और जब यहां पे पहुंचता है फिर इसके बाद डिस्चार्ज क्या होने लगता है, कम होने लगता है, फ्लो रेट कम होने लगता है। मेरी बात समझ में आई? तो अगर आपसे कहा जाए कि आखिर में डिस्चार्ज की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होगी, एग्जाम वाले पूछ लेते हैं कि बताइए मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, क्यू मैक्स कितना हो सकता है। तो क्यू मैक्स होता है डियर, क्यू मैक्स की वैल्यू होती ए आर ओमेगा स्क्वायर। कितना? A R omega square. Are क्या है? आर मेरे दोस्त ये जो क्रैंक है उसकी रेडियस है, क्रैंक यहाँ पर है उसकी रेडियस है। क्लियर?
ओके, ओमेगा क्या है? रो, रोटेशन स्पीड है। क्या है रोटेशन? ये क्या है? सिलेंडर का क्या है? एरिया है, एरिया है। सिलेंडर का क्या है? एरिया है, क्रॉस सेक्शन एरिया है। बात क्लियर हो गई? इतना मैक्सिमम होगी। अच्छा साहब, ये कैसा ग्राफ है? ये साइनसॉइडल है। मतलब किसी भी टाइम पर अगर आपको, किसी भी टाइम, किसी इंस्टेंट ऑफ टाइम अगर आपको पता करना है कि आखिर में डिस्चार्ज की वैल्यू क्या है, तो एक्चुअल में फार्मूला होता है A R omega square sine sine omega T. ये फार्मूला है। मतलब ओमेगा तो आप जान ही रहे हैं, टाइम की वैल्यू अगर आप चेंज करते जाएँगे, टाइम की वैल्यू अगर आप चेंज करते जाएँगे तो आप अलग-अलग टाइम पे डिस्चार्ज जो निकल रहा है वो आप पता कर सकते हैं। मेरी बात समझ में आई? अब टी ओमेगा को आप लिख सकते हैं टू पाई एन, या इसको लिख सकते हैं two pi upon capital T into T. इसका मतलब अगर आपको चाहिए टी बाई टू टाइम पर, तो यहां देखो टी बाई टू रखो तो टू पाई अपान टी और टी बाई टू, तो देखो ये कट गया ये, और पाई, तो साइन पाई का मान क्या होगा? जीरो, इसलिए देखो यहाँ पे डिस्चार्ज किया जीरो। अगर आप टी की जगह टी रखिए टू पाई तो भी जीरो, लेकिन यहाँ पर जब रखेंगे आप 270, मतलब ये आप रखेंगे यहाँ थ्री टी बाई फोर, तो आपको वैल्यू मैक्सिमम मिलेगी। कहने का मतलब समझ में आया? इसलिए सिंगल रेसिप्रोकेटिंग पंप में जो मैक्सिमम डिस्चार्ज होता है इतना होता है, ये मैक्सिमम डिस्चार्ज है। और किसी भी क्षण आपको डिस्चार्ज पता करना हो तो इस फार्मूले से निकाल सकते हो। ये फार्मूला जानना इस समय इंपॉर्टेंट है। फार्मूला कहाँ से आया इसको अभी इसमें जानने की कोई जरूरत नहीं। अगर आपसे पूछा जाए तो ग्राफ कैसा होता है, साइनसॉइडल टाइप का ग्राफ होता है। मैक्सिमम डिस्चार्ज की वैल्यू जो एग्जाम में पूछी जाएगी ए आर ओमेगा स्क्वायर, ये आपको जानना है। कैसे आया, क्यों आया, इसको नहीं जानना है। क्यों? अगर इसको जानना है तो यूट्यूब पे आपको लेक्चर मिल जाएगा, वहां से जान लीजिएगा, ठीक है ना। आगे, लेकिन अगर आपसे एवरेज डिस्चार्ज पूछा जाए तो एवरेज डिस्चार्ज आपने बताया एल एन अपान सिक्सटी बताया, ठीक, ओके, एल एन अपान सिक्सटी आपने बोला एवरेज डिस्चार्ज। अब देखिए अगर डबल एक्टिंग पंप होगी, क्या होगी? डबल, डबल, अगर डबल होगा तो इसका मतलब है मेरे दोस्त, डबल अगर होगा तो डबल में क्या होगा, डबल में जब सक्शन हो रहा होगा, इधर जब आ रहा होगा तब भी डिस्चार्ज निकलेगा, और जब इधर जा रहा होगा तब भी। इसका मतलब आपको डिस्चार्ज हमेशा मिलेगा, हमेशा मिलेगा, हमेशा। जो चीज आपको नहीं मिल पा रही थी वहां भी आपको मिलेगा। ये बात क्लियर हो गया। तो यहां पर आप कह सकते हैं पल्सेटिंग डिस्चार्ज मिल रहा है। कैसे? Pulsating, pulsating single acting, single acting reciprocating कैसे देते हैं? पल्स, पल्स का मतलब थोड़ा, फिर थोड़ा, फिर थोड़ा, ऐसे देती है। लेकिन डबल डबल एक्टिंग रेसिप्रोकेटिंग पंप आपको क्या है, कंटिन्यूअस डिस्चार्ज दे रही है, लगातार डिस्चार्ज दे रही है। लेकिन डिस्चार्ज इसमें भी नॉन यूनिफॉर्म है, इसमें भी नॉन यूनिफॉर्म। इसलिए याद रखना रेसिप्रोकेटिंग पंप, जो रेसिप्रोकेटिंग पंप है वो नॉन यूनिफॉर्म डिस्चार्ज देती है। क्या देती है? नॉन यूनिफॉर्म डिस्चार्ज देती है, नॉन यूनिफॉर्म डिस्चार्ज देती है। क्या देती है? नॉन यूनिफॉर्म डिस्चार्ज देती है, मतलब यूनिफॉर्म डिस्चार्ज नहीं देती है, यूनिफॉर्म नहीं है। डिस्चार्ज की वैल्यू बढ़ रही है, घट रही है, बढ़ रही है, घट रही है, बढ़ रही है, घट रही है। क्लियर? यहां पे कंटिन्यूअस दे रहा है, यहां डिसकंटिन्यूअस दे रहा है। क्लियर? यहां पल्सेटिंग है, पल्सेटिंग मतलब कुछ देर नहीं फिर दिया, फिर नहीं फिर दिया, मतलब डिसकंटिन्यूअस है, इसमें कंटिन्यूअस है। लेकिन दोनों केस में आप देखें तो नॉन यूनिफॉर्म है। लेकिन अगर देखें तो टी टाइम में यहां पर अगर एक बाल्टी डिस्चार्ज मिला है तो इसमें टी टाइम में दो बाल्टी डिस्चार्ज आपको मिलेगा। बात क्लियर हो गई? साउंड क्या कर, साउंड खर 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 कर रहा है? नहीं यार, साउंड तो बहुत बढ़िया है, मेरी आवाज़ बहुत बढ़िया है, मैं खा पी के आया हूँ बढ़िया से, दाल रोटी चावल ये सब खा के आ रहा हूँ। चावल तो खाता नहीं रात में, तो दाल रोटी खाया हूँ, तो आवाज़ तो सही होगी यार, कोई ऐसा चीज़ भी नहीं खाया हूँ कि आवाज़ सही ना हो, बाकी ठीक है। तो आगे अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आप ध्यान दें, आइए इसे धीरे धीरे बात करते रहेंगे। हैंड पंप क्या है? हैंड पंप भी आपकी क्या है, एक रेसिप्रोकेटिंग पंप है, ups and down, ups and down. ये भी क्या है, उसमें एक पिस्टन है, वो क्या कर रहा है, वो आगे पीछे टू एंड फ्रो क्या कर रहा है, <coughs> पंप रेसिप्रोकेटिंग पंप है, रेसिप्रोकेटिंग पंप है, क्या है, रेसिप्रोकेटिंग पंप, इसको भी हम लोग बोलते हैं, ये भी एक रेसिप्रोकेटिंग पंप है, ठीक, ओके। आइए आगे बात करेंगे। अब और एक चीज ध्यान रखना, जो पंप है याद रखना, रेसिप्रोकेटिंग पंप के बारे में याद रखना। रेसिप्रोकेटिंग पंप जो होती है, इससे जो डिस्चार्ज मिलता है उसकी वैल्यू कम होती है, इसका मतलब लो डिस्चार्ज, लो डिस्चार्ज से डिस्चार्ज मिलता है लो, लेकिन ये हाई हेड के लिए इस्तेमाल होता है, हाई हाई हेड के लिए इसको हम क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं। याद रखना reciprocating, okay thank you, thank you, thank you. याद रखना रेसिप्रोकेटिंग पंप को हम लो डिस्चार्ज के लिए, आप खुद सोचिए, आप खुद बताओ कि जो घरों में जो हैंड पाइप है <coughs> क्या बहुत ज़्यादा पानी देता है? नहीं देता है, बहुत कम देता है। लेकिन सोचिए कितने नीचे से पानी को हम लाते हैं, इसका मतलब है कि हाई हेड के लिए बना है, हाई हेड के लिए। क्योंकि आप एक बात और बताओ, जो हमारा रेसिप्रोकेटिंग पंप होता है वो बहुत ज़्यादा प्रेशर क्रिएट करता है, बहुत ज़्यादा प्रेशर लगता है अगर आप देखें, जिसकी वजह से ये काफ़ी ऊंचाई तक पानी पहुंच जाता है, तो हमें कह सकते हैं। लेकिन जो डिस्चार्ज देता है, जो वैल्यू आपको मिलती है फ्लो रेट वो कम होती है। तो याद रखना रेसिप्रोकेटिंग पंप लो डिस्चार्ज देता है और हाई हेड के लिए इस्तेमाल किया जाता है। रेसिप्रोकेटिंग पंप का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? आपने देखा होगा खेतों में, बागानों में आपने देखा होगा, जब हम लोग क्या करते, कीटनाशक दवाओं का छिड़काव करना होता है तो पैर से चलाने वाला एक आता है, उससे ऐसे ऐसे करते रहते हैं और उससे देखिए क्या करते हैं, छिड़काव करते हैं। तमाम फार्मास्यूटिकल कंपनियां हैं उसमें जो है इसका यूज़ किया जाता है, रेसिप्रोकेटिंग पंप का इस्तेमाल किया जाता है। घरों का हैंड पाइप आप देख ही रहे हैं। तो क्या बॉयलर में पानी को भेजने के लिए हम लोग क्या करते हैं, रेसिप्रोकेटिंग पंप का इस्तेमाल करते हैं। तो कई जगह ऐसे हैं जहां पर वाहन की सफाई करना है, जैसे वाहनों की सफाई करने के लिए बहुत प्रेशर की ज़रूरत होती है, बहुत प्रेशर से पानी को भेजना पड़ता है, तो वहाँ भी आपने देखा होगा कि वाहन की सफाई करना है तो वहाँ भी हम लोग क्या इस्तेमाल करते हैं, वहाँ भी हम लोग क्या है, रेसिप्रोकेटिंग पंप का इस्तेमाल करते हैं। तो बॉयलर में पानी को फीड करने के लिए, साफ सफाई करने के कार्यों में भी इसका इस्तेमाल होता है, या फार्मास्यूटिकल कंपनियों में इस्तेमाल होता है, या आप कह सकते हैं कि तो ऐसे जो किसान हैं, किसान भी जो फसलों में कीटनाशक दवाओं को छिड़काव करने में रेसिप्रोकेटिंग पंप का इस्तेमाल करते हैं। तो कई ऐसी जगह हैं जहां पर आप देखने को मिलते। इसको बहुत ज़्यादा हाई स्पीड से आप नहीं चला सकते हैं, बहुत ज़्यादा स्पीड से चलाने से इसमें दिक्कत हो सकती है। इसका मेंटेनेंस खर्च काफ़ी ज़्यादा आता है, इसको मेंटेन रखने, क्योंकि इसमें बहुत सारे पार्ट होते हैं, इसके मेंटेनेंस का खर्चा बहुत ज़्यादा ज़्यादा आता है। इसका इंस्टॉलेशन का खर्चा भी काफ़ी ज़्यादा है, इसको शुरू में लगाने में काफ़ी खर्च लगता है और इसका देखभाल हमेशा करने की ज़रूरत होती है। ये बात आपको ध्यान रखना है। इतनी बात आपको आई होप क्लियर हो गई होगी, समझ रहे हैं ना? बोलिए भाई, इतनी चीज़ आपको <coughs> क्लियर हो गई, ठीक। तो ये बात क्लियर? हाँ। तो रेसिप्रोकेटिंग पंप आपका प्लंजर टाइप का हो सकता है। प्लंजर का मतलब ऐसा है, देखिए ये तो मेरा पिस्टन हो गया, ये तो पिस्टन टाइप है, <coughs> पिस्टन। प्लंजर क्या होता है मेरे दोस्त? प्लंजर इसको कहते हैं। देखिए बस एक बार सुन लीजिए आप मेरे से, बस आप सुन लीजिए। अगर ऐसा कोई भाग है, ऐसे ऐसा कोई भाग है और ये पूरा आगे पीछे हो रहा है, तो इसको हम लोग प्लंजर बोलते हैं। मतलब एक बेलनाकार भाग होता है प्लंजर, ये याद रखना प्लंजर। और ये क्या हो गया आपका पिस्टन हो गया, ये पिस्टन, ठीक। और दूसरा क्या हो गया बकेट। तो बकेट टाइप या पिस्टन या प्लंजर टाइप का आपका रेसिप्रोकेटिंग पंप आपको देखने को मिलता है, ठीक है ना।
बात क्लियर हो गई। तो आप ये कह सकते हो कि रेसिप्रोकेटिंग पंप हमारा बकेट टाइप का हो सकता है, प्लंजर टाइप का हो सकता है, पिस्टन टाइप का हो सकता है, और ये लो डिस्चार्ज देता है, हाई हेड के लिए क्या है, सुटेबल है। बहुत हाई स्पीड से इसको नहीं चलाया जा सकता, इसका इंस्टॉलेशन का खर्च बहुत ज़्यादा आता है, इसके मेंटेनेंस की कास्ट बहुत ज़्यादा होती है, ठीक। ये यूनिफॉर्म डिस्चार्ज नहीं देता है, नॉन यूनिफॉर्म डिस्चार्ज देता है, ये पल्सेटिंग डिस्चार्ज देता है। क्लियर, इतनी बात क्लियर हो गई। आगे आइए, the size of centrifugal water pump. अब कह रहा है जो सेंट्रीफ्यूगल वाटर पंप, अगर आप सेंट्रीफ्यूगल पंप लेने जा रहे हो तो क्या बताओगे? जब अगर आपको सेंट्रीफ्यूगल पंप लेना है तो क्या बोल के लोगे क्या? तो जब भी सेंट्रीफ्यूगल पंप लेने जाते हैं तो हार्स पावर की बात करते हैं, इतने पावर की हमको पंप चाहिए। इसका मतलब जो मोटर होगा, मोटर की पावर क्या है उसके अनुसार आप सेंट्रीफ्यूगल पंप की बात करोगे। तो जब भी पंप की साइज का मतलब है size of centrifugal water pump, वो किस पे डिपेंड करता है, हार्स पावर पे, कितने हार्स पावर की पंप है, ठीक है ना, इस पे डिपेंड करता है। क्लियर। आइए आगे, reciprocating pump are suitable for. अभी आपको बताया कि रेसिप्रोकेटिंग पंप किसके लिए सुटेबल है, जल्दी से बताओ, रेसिप्रोकेटिंग पंप किसके लिए सुटेबल है, बोलिए। तो आपको मैंने बता दिया कि लो डिस्चार्ज के लिए, तो रेसिप्रोकेटिंग पंप जो है लो डिस्चार्ज के लिए और हाई हेड के लिए सुटेबल है। क्लियर, ओके। आइए दूसरी चीज, अगर मैं इसी में बात करूं तो ये भी याद रखना कि जो रेसिप्रोकेटिंग पंप होता है, रेसिप्रोकेटिंग पंप याद रखना, रेसिप्रोकेटिंग पंप ये हमारा एक तो मैंने आपको बता ही दिया जिसमें डिस्प्लेसमेंट की बात हो रही है, और इसी में आप याद रखना ये, ये मतलब रेसिप्रोकेटिंग पंप जिसमें डिस्प्लेसमेंट आपको देखने को मिल रहा है, और इसी में एक मतलब positive displacement, sorry positive displacement, positive displacement pump. अगर कोई पूछता है कि पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट कितने प्रकार की होती है, तो एक रेसिप्रोकेटिंग पंप होता है, रेसिप्रोकेटिंग पंप, और दूसरा क्या होता है, रोटेटरी पंप, रोटेटरी पंप याद रखना, रोटेटरी पंप। अब सवाल उठता है, एक तो हो गया रोटेटरी रेसिप्रोकेटिंग पंप और एक क्या हो गया रोटेटरी पंप। ये रेसिप्रोकेटिंग पंप आपको मैंने बताया, ये तीन प्रकार का आपको बताया। कौन सा? एक तो आपका bucket pump, bucket pump, bucket pump कौन सा है डियर? वही जो हैंड पाइप है, हैंड पंप है। बहुत ध्यान से समझना, सारे क्वेश्चन जितने आते आ सकते हैं वो सब क्लियर हो जाएंगे, बस आप लेक्चर ले लीजिएगा बस, ठीक। क्वेश्चन कोई गलत नहीं होगा अगर एक साथ आप गुजर जाएंगे, क्योंकि बहुत अच्छे से तो नहीं हो पाएगा, लेकिन वो सारी चीजें मैं बता दूंगा जहां से आपका क्वेश्चन बन पाएगा, तो ठीक है ना। दूसरा आपको मैंने बोला कि हैंड पंप या इसी को बकेट पंप बोलते हैं, दूसरा आपको प्लंजर बोला, प्लंजर बोला, और अगला कौन सा आपको बताया, प्लंजर हो गया और पिस्टन। तो अगर पूछा जाए रेसिप्रो, क्योंकि हैंड पाइप में क्या होता है, हैंड पाइप जब आप चलाते हो तो उसमें देखिए ऐसे रेसिप्रोकेट करता है, ठीक। इसी तरीके से उसमें जो हमारा बकेट होता है, बकेट अप्स एंड डाउन लगा रहता है। इसी तरीके से प्लंजर आपने देख लिया, और इसी तरीके से पिस्टन, ये सब क्या करते हैं, रेसिप्रोकेटिव मोशन करते हैं। अब एक होता है रोटेटरी पंप। रोटेटरी पंप में भी क्या होता है, पार्ट्स क्या होते हैं, ऐसे रोटेट हो रहे हैं, रोटेट होते हैं।
और इसमें क्या होता है कि इसमें भी प्रेशर लगता है, लिक्विड के ऊपर क्या आता है, प्रेशर अप्लाई होता है, जिसके कारण आप कह सकते हैं लिक्विड की प्रेशर एनर्जी बढ़ती है। तो मेरा कहने का रोटेटरी, जिसमें आपका गियर वेन पंप आता है, गियर पंप आता है, ये याद रखना, गियर पंप, वेन पंप आता है, क्या आता है, वेन पंप आता है। तो गियर वेन पंप हो गया या वेन पंप, चाहे गियर पंप बोलिए या वेन पंप बोलिए, बात एक ही है, बात एक ही है, ठीक। या स्क्रू पंप आप बोलिए, क्या बोलिए, स्क्रू पंप, स्क्रू पंप। जैसे अभी आपको नहीं बताया था, अभी आपको मैंने क्या बोला, ये देखिए मौसमी वाला जो एग्जाम्पल दिया था, मौसमी वाला जो एग्जाम्पल दिया, एक प्रकार का वो कैसा है, पंप ही तो है, तो उसमें क्या एक प्रकार से स्क्रू ही तो कटा है, स्क्रू क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है, और मौसमी क्या कर रही है, आगे जा रही है, मौसमी की बाउंड्री क्या हो रही है, सिकुड़ रही है, जिसके कारण उसका वॉल्यूम क्या हो रहा है, कम हो रहा है, कह सकते हैं ना, बाउंड्री का डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। तो स्क्रू पंप या वेन पंप या गियर पंप, ये सब कौन है, रोटेटरी पंप है। तो रोटेटरी पंप को भी हम पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप बोलते हैं और रेसिप्रोकेटिंग पंप को भी पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप बोलते हैं। तो अगर कोई पूछे कि रेसिप्रो पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप कितनी प्रकार की होती है, कहोगे दो, एक रेसिप्रोकेटिंग पंप, एक rotatory pump. Clear. Rotatory pump में गियर पंप है, वेन पंप है, स्क्रू पंप है, जबकि रेसिप्रोकेटिंग पंप में आपका हैंड पंप है, या इसको बकेट पंप बोलते हैं, या प्लंजर है, या पिस्टन है। यही क्वेश्चन आगे भी अभी आगे मिलेंगे, इसलिए आप यहाँ सुनते चलिए, आगे के क्वेश्चन जैसे हम आगे बढ़ेंगे वो आसान होते जाएंगे। याद रखना जो रेसिप्रोकेटिंग पंप होता है, मैंने आपको बताया कि इसका इंस्टॉलेशन का खर्च, खर्च और मेंटेनेंस कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा होता है, ये बात बोला। और इसकी कीमत जो है सेंट्रीफ्यूगल पंप की लगभग चार से पाँच गुनी होती है, चार गुने से ज़्यादा होती है। मतलब सेंट्रीफ्यूगल पंप अगर खरीदते हैं और रेसिप्रोकेटिंग पंप खरीदते हैं तो रेसिप्रोकेटिंग पंप की कास्ट क्या आती, ज़्यादा होती है। ये चीज़ ध्यान रखना, ये बात आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। आगे से अगली बात यह है कि ये नॉइज़ बहुत करता है। रेसिप्रोकेटिंग पंप जब चलती है तो ये बड़ा नॉइज़ करता है, बड़ा वाइब्रेशन जैसी चीज़ है, इसमें नॉइज़ बड़ी ज़्यादा होने के चांसेज होते हैं। अगला इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है, ये बहुत ज़्यादा गाढ़े गाढ़े मतलब, अ, कह सकते हैं, अ, विस्कस, विस्कस, विस्कस लिक्विड का, विस्कस लिक्विड की ये पंपिंग के लिए सुटेबल नहीं है, पंपिंग के लिए सुटेबल नहीं है। जो विस्कस लिक्विड है उनकी पंपिंग के लिए सुटेबल नहीं है। क्यों भैया, क्यों नहीं सुटेबल है? क्योंकि आपने पहले देखा, अभी थोड़ी देर पहले आपको मैंने बताया था, थोड़ी देर पहले आपको बताया, थोड़ी देर पहले आपको बताया, थोड़ी देर पहले आपको बताया, क्या बताया कि भाई यहां पर देखिए वाल्व लगा होता है, यहां पर वाल्व लगा होता है, यहाँ पर वाल्व लगा होता है, यहाँ पर वाल्व लगा होता है। जब विस्कस लिक्विड जाता है तो क्या होता है कि जो वाल्व से क्या होता है, चिपक जाता है, जिसके कारण अब उससे होगा क्या कि वाल्व से जो ये वाल्व है और विस्कस लिक्विड क्या होगा, इसमें काफी ज्यादा चिपक जाता है, जिसके कारण जो जगह होती है सराउंडिंग की, अब चिपक गया काफी, तो जब ये ऊपर और नीचे उठने में बड़ी दिक्कत होने लगती है, जिसके कारण जब इधर से प्रेशर पड़ता है, इधर से जब प्रेशर लगता है तो लिक्विड जाना चाहता है, लेकिन ये वाल्व आसानी से खुलता नहीं है, जिसके कारण प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, इसके ब्लास्ट होने के चांसेज भी पिस्टन के बढ़ जाते हैं। इसलिए याद रखना, रेसिप्रोकेटिंग पंप में हम जो गाढ़े द्रव हैं, जो विस्कस लिक्विड हैं, उनकी पंपिंग के लिए, उनको एक जगह से दूसरी जगह भेजने के लिए इस्तेमाल नहीं करते हैं, क्योंकि ये वाल्व जो होता है उसमें समस्या क्रिएट हो सकती है, वाल्व आसानी से नहीं उठेगा, जिसके कारण क्या होगा, अंदर का यहाँ का प्रेशर बढ़ जाएगा और चांसेज ये रहेगा कि फटने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। क्लियर ये बात है? बोलिए भाई, ये बात क्लियर हो गया? आइए, इतनी बात ध्यान रखिए। आइए, तो मैं आपको यहाँ पर चीजें बता दिया, ये size of centrifugal pump, centrifugal pump जब भी आप लेते जाएँगे, अब देखिए सेंट्रीफ्यूगल पंप का नाम क्या है, ध्यान रखना, सेंट्रीफ्यूगल पंप। अब देखिए एक बात और बता दें, जो सेंट्रीफ्यूगल पंप है, सेंट्रीफ्यूगल पंप ये डियर याद रखना, इसे कहा जाता है rotodynamic pump, rotodynamic dynamic pump, इसे रोटोडायनेमिक पंप के नाम से भी जानते हैं, या इसे हम कह सकते हैं टर्बो पंप के नाम से भी जानते हैं, टर्बो पंप। तो अगर कोई पूछता है कि ये बताइए रोटोडायनेमिक पंप कौन है, तो कहोगे सेंट्रीफ्यूगल पंप एक रोटोडायनेमिक पंप है। अच्छा, होता क्या है इसमें, इसमें क्या होता है, इसका जो सिद्धांत है, सिद्धांत समझने की कोशिश करिए, होता क्या है इसमें। इसमें होता यह है कि जो लिक्विड है, जो लिक्विड होता है, इसमें एक ऐसा केसिंग, सॉरी ये केसिंग होता है, क्या होता है, केसिंग होता है, और केसिंग के अंदर क्या होता है, यहाँ पर एक रोटेटिंग पार्ट होता है, क्या होता है, रोटेटिंग, जिसको हम इम्पेलर बोलते हैं, क्या बोलते हैं, इम्पेलर। अब क्या किया जाता है कि इसमें लिक्विड पहले भरा जाता है, इसमें पहले वाटर को भरा जाता है, वाटर को क्या किया जाता है, भरा जाता है। उसके बाद क्या किया जाता है, पहले इसमें वाटर को भर लिया जाता है। अब देखिए ये, और ये सम्प लेवल है जहाँ से पानी को क्या करना है, सक करना है, उससे एक पाइप से इसको कनेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है ना। अब क्या किया जाता है, बहुत तेजी से इसको नचाया जाता है, इसको रोटेट किया जाता है, तो जो लिक्विड है उसके पास काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है, बहुत तेजी से क्या करता है वो लिक्विड रोटेट करता है, इसीलिए लिखा गया रोटोडायनेमिक पंप, मतलब हम लिक्विड को क्या करते हैं, नचाते हैं, किसकी मदद से, ये जो यहाँ पर एक रोटेटरी पार्ट है उससे नचाते हैं, लिक्विड को नचाते हैं।
मतलब ये कैसे नाचेगा, इसका मतलब है कि यहाँ पर, यहाँ पर एक शाफ्ट से क्या होगा, जो रोटेटिंग पार्ट है वो कनेक्ट होगा। इस रोटेटिंग पार्ट का नाम है इंपेलर नाम है। क्या नाम है? इंपेलर। तो इंपेलर क्या करता है, शाफ्ट से मैकेनिकल एनर्जी लेकर लिक्विड को बहुत तेजी से रोटेट करता है, जिससे लिक्विड की काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, बढ़ जाती है। अब देखिए काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है। दूसरी बात, आप जानते हो जब लिक्विड रोटेट कर रहा होगा, नाच रहा होगा, रोटेट कर रहा होगा, तो आप जानते हैं कि अगर कोई चीज रोटेट कर रही इस तरीके से नाच रही है, तो आप जानते हैं कि बाहर की तरफ एक बल लगेगा जिसका नाम है centrifugal force M V square upon R, या आप कह सकते हैं जो ये मास है, या आप कह सकते हैं M R omega square, omega से रोटेट कर रहा है। अब डी आर मान लो आर रेडियस पे यहाँ पर है, तो ये फोर्स किधर लगेगा, बाहर की तरफ, जिसके कारण यहाँ का जो लिक्विड है वो बाहर की तरफ जाता है, बाहर की तरफ भागना शुरू करता है। और बाहर की तरफ क्यों? क्योंकि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगता है, जिसके कारण बाहर की तरफ भाग, जिसके कारण यहाँ का जगह खाली हो जाती है, यहाँ की जगह खाली हो जाती है, यहाँ वैक्यूम क्रिएट हो जाता है। जब वैक्यूम क्रिएट तो यहाँ से लिक्विड तुरंत सक होके आ जाता है। अब ये लिक्विड को हम क्या करते हैं, एक केसिंग की मदद से गुजारते हैं। किससे गुजारते हैं? एक केसिंग की मदद से गुजारते हैं। अब ये जो काइनेटिक एनर्जी है, ये जो काइनेटिक एनर्जी इस केसिंग में आती है, किसमें आती है? इस केसिंग में। इस केसिंग को ऐसा डिजाइन किया जाता है कि जिससे उसका क्रॉस सेक्शन एरिया लगातार क्या होता जाता है, बढ़ता जाता है। क्रॉस सेक्शन एरिया अगर बढ़ेगा तो आप जानते हो एरिया अगर बढ़ता है तो प्रेशर क्या होता है, बढ़ता है, और जो वेलोसिटी है वो घटती है, मतलब काइनेटिक एनर्जी कम होती है। तो जैसे जैसे लिक्विड आगे जाता है और जब यहाँ पे पहुंचता है, आउटलेट पे पहुंचता है, तो प्रेशर काफी ज्यादा बढ़ जाता है और लिक्विड फिर आगे निकल जाता है। क्लियर? तो इस, हमारा कहने का मतलब है, और यहाँ ऐसे आता रहता है, ऐसे जाता है। यहाँ जो लिक्विड को हम क्या कर रहे हैं, लिक्विड को फोर्सली क्या कर रहे हैं, नचा रहे हैं। लिक्विड को क्या किया जा रहा है, फोर्सली नचाया जा रहा है। इसीलिए इसके अंदर का जो मोशन है लिक्विड का, उसे बोला जाता है वर्टेक्स फ्लो, और जबकि बाहर का जो होता है उसे फ्री वर्टेक्स, मतलब केसिंग में जो फ्लो हो रहा है उसको हम फ्री वर्टेक्स बोलते हैं, जबकि इंपेलर के संपर्क में जब लिक्विड रोटेट होता है उसको फोर्स वर्टेक्स बोलते हैं। क्लियर? वर्टेक्स फ्लो का मतलब होता है रोटेटरी फ्लो। रोटेटरी फ्लो का मतलब पूरा लिक्विड किसी एक्सिस के अबाउट क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है। ठीक। फोर्स वर्टेक्स का मतलब है कि उसको जबरदस्ती नचाया जा रहा है। फ्री वर्टेक्स का मतलब अपने आप वो क्या कर रहा है, किसी एक्सिस के अबाउट क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है। तो जब लिक्विड यहां पर आता है केसिंग में, तो इसी एक्सिस के अबाउट वो रोटेट कर रहा होता है, लेकिन वहां पर कोई उसको रोटेट करने वाला नहीं, इसलिए यहां पर जो मोशन होता है वो फ्री वर्टेक्स होता है, जबकि यहां पर जो होता है वो फोर्स वर्टेक्स होता है। बात क्लियर होगी?
तो अगर पूछा जाता है सेंट्रीफ्यूगल पंप किस सिद्धांत पे काम करती है तो बोल देना या वर्टेक्स, फोर्स वर्टेक्स के सिद्धांत पे काम करती है। ठीक, याद रखना फोर्स वर्टेक्स फ्लो जो होता है ये एक रोटेटरी, एक रोटेशनल फ्लो होता है। इसका मतलब क्या है, उसके एक तो रोटेट भी कर रहा है और उसके मालिक्यूल अपने सेंटर ऑफ मास के अबाउट भी रोटेट करते हैं। ठीक, फ्री वर्टेक्स फ्लो जो होता है, याद रखना कि फ्री वर्टेक्स फ्लो एक इररोटेशनल फ्लो है। क्या है? इररोटेशनल फ्लो है। लेकिन सेंटर के पास क्या होता है? रोटेशनल फ्लो होता है। सेंटर से दूर जाने पर हर जगह इररोटेशनल, तो फ्री वर्टेक्स फ्लो एक इररोटेशनल फ्लो है, फोर्स वर्टेक्स फ्लो एक हमारा क्या है, एक रोटेशनल फ्लो। ये बात याद रहेगी, क्लियर। याद रखना बर्नौली इक्वेशन जो है फ्री वर्टेक्स फ्लो में अप्लीकेबल है, लेकिन फोर्स वर्टेक्स फ्लो में अप्लीकेबल नहीं है। ठीक, अगर आपसे ये पूछा जाता है कि फ्री वर्टेक्स की इक्वेशन क्या है तो आप लिख देना V equal to C upon R. लेकिन अगर आपसे फोर्स वर्टेक्स की बात किया जाए तो V equal to R into omega. इसका मतलब है कहीं भी फ्री वर्टेक्स फ्लो अगर हो रहा है तो सेंटर से जैसे जैसे दूर जाएँगे वैसे वैसे वेलोसिटी क्या होने लगेगी, कम होने लगेगी। इसीलिए जो स्ट्रीम लाइंस हैं उनकी संख्या बढ़ती जा रही है, उनके बीच की दूरी क्या दिखा रहे हैं, बढ़ती जा रही है, क्योंकि स्ट्रीम लाइन जब दूर दूर होती है तो वेलोसिटी कम होती है। इसका मतलब जैसे जैसे आर का मान बढ़ेगा वेलोसिटी कम होगी, वेलोसिटी कम होगी, इसका मतलब जो स्ट्रीम लाइन है उनको हम दूर दूर दिखाएँगे। जबकि इसमें क्या है, इसमें जैसे जैसे फोर्स वर्टेक्स फ्लो में जैसे जैसे आप दूर जाएँगे वैसे वैसे वेलोसिटी बढ़ेगी। इसलिए सेंटर के पास, सेंटर के पास स्ट्रीम लाइन जो है क्या होंगी, दूर दूर होंगी, लेकिन जैसे जैसे दूर जाएँगी स्ट्रीम लाइन पास पास। मतलब अगर इसकी, इसके लिए हम बात करें तो यहाँ पर ऐसे, फिर ऐसे, फिर पास पास होती जाएगी, पास पास, ऐसे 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 आपको देखने को मिलेगा। मतलब स्ट्रीम लाइन पास पास होती नजर आएँगी जैसे जैसे दूर जाएँगे फोर्स वर्टेक्स फ्लो। अच्छा, स्ट्रीम लाइन दोनों केस में आप ध्यान रखना संकेंद्री वृत्ताकार होती, कंसेंट्रिक सर्किल होती, अच्छी बात है। फ्री वर्टेक्स फ्लो में याद रखना, फ्री वर्टेक्स फ्लो में याद रखना, क्या याद रखेंगे, या एक इररोटेशनल फ्लो है, मतलब जो मालिक्यूल हैं वो ऐसे ऐसे, सिर्फ ऐसे ऐसे मोशन करेंगे, सिर्फ ऐसे ऐसे मोशन करेंगे, ऐसे, मतलब वो अपने अक्ष के अबाउट रोटेट नहीं करेंगे। लेकिन इसमें क्या होगा, फोर्स वर्टेक्स फ्लो में वो ऐसे सर्कुलर पाथ पे तो मोशन कर ही रहे हैं, लेकिन अपने सेंटर ऑफ मास के अबाउट भी क्या करेंगे, रोटेट भी करेंगे। ये रोटेट होते हुए आएँगे, मतलब एक सर्कुलर पाथ पे तो जा ही रहे हैं, लेकिन वो क्या करेंगे, अपने सेंटर ऑफ मास के अबाउट रोटेट भी करेंगे। इसीलिए कहा जाता है ये रोटेशनल फ्लो है, ये पूरा रोटेशनल फ्लो है। लेकिन ये सेंटर से, सेंटर के पास तो रोटेशनल होता है, लेकिन सेंटर के दूर क्या होता है, इरोटेशनल होता है। ये बात क्लियर? बोलिए, ये बात क्लियर हुआ कि नहीं? पहले इतनी सी बात बताओ, जल्दी से बताओ, इतनी बात मेरे को बताइए आप पहले, जल्दी से बताओ, इतनी बात मेरे को बताइए।
बोलिए, ये बात क्लियर हुआ? चलिए, इतनी चीजें आप ध्यान रखिएगा, इतनी बातें आई होप कि ये बात क्लियर हो। सर शक्तिमान फोर्स वर्टेक्स करता है, क्या कह रहे हो हमको, हमको नहीं आइडिया शक्तिमान फोर्स वर्टेक्स मोशन करता है। चलो अब देखिए, अब लिखा है work save by the fitting and air vessel. अब देखिए एयर वेसल का यूज क्यों करते हैं, एयर वेसल का यूज क्यों करते हैं, ध्यान रखना। अगर आपसे पूछा जाता है एयर वेसल का यूज, एयर वेसल का यूज रेसिप्रोकेटिंग पंप में किया जाता है। कहाँ किया जाता है? रेसिप्रोकेटिंग पंप में। एयर वेसल का यूज रेसिप्रोकेटिंग पंप में किया जाता है। अच्छा, सेंट्रीफ्यूगल पंप में एयर वेसल का यूज नहीं किया जाता है। अब मेरी बात को समझिएगा, मैंने यहां पर इस तरीके से आपके सामने बना दिया। अब होता क्या है सुनिए, एक्चुअली में ये आपका सेंटर लाइन होगी, ये आपके पास पिस्टन हो गया, बहुत ध्यान समझना। अब देखिए ये हमारा डिलीवरी, ये सक्शन वाल्व है, ये आपका डिलीवरी वाल्व है, ठीक। अब देखिए इसको हम लोग बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं स्टैटिक हेड या सक्शन हेड, और इसे बोलते हैं हम लोग डिलीवरी हेड। क्या बोलते हैं? डिलीवरी हेड, ठीक, क्लियर। ये बात ध्यान रखना है। यहां से लिक्विड निकलता है वी वेलोसिटी से V D square upon two G, delivery velocity आप लिख सकते हैं। वी वेलोसिटी से लिक्विड बाहर निकल रहा है, तो हम काइनेटिक डिलीवरी की बात करें, अगर काइनेटिक हेड की बात करें या, अ, डायनेमिक हेड की बात करें या वेलोसिटी हेड की बात करें, तो यहाँ पर ये आपको देखने को मिलेगा। अब देखिएगा मेरी बात, इतनी बात आपको क्लियर है, आई होप इतनी बात आप समझते हैं। होता क्या यार कि हम लोग क्या देख रहे थे थोड़ी देर पहले, आपने देखा था थोड़ी देर, अगर ये डबल एक्टिंग होती, अगर ये डबल एक्टिंग होती तो आप ये देख रहे थे कि डिस्चार्ज हमको ऐसे मिल रहा था। अगर ये डबल एक्टिंग होती, अगर ये डबल एक्टिंग होती तो आपको डिस्चार्ज ऐसे मिलता। डबल एक्टिंग का मतलब है इस साइड भी आपको क्या हो जाता है, ऐसे, ठीक है, ऐसे। तो अगर ये डबल एक्टिंग होती तो इस तरीके से, मतलब कंटिन्यूअस डिस्चार्ज मिलता लेकिन नॉन यूनिफॉर्म मिलता। क्या मिलता? नॉन यूनिफॉर्म। अब मैं ये चाह रहा हूं कि यूनिफॉर्म डिस्चार्ज मिले। क्या मिले? यूनिफॉर्म डिस्चार्ज मिले। तो यूनिफॉर्म डिस्चार्ज के लिए हम लोग क्या करेंगे, सुनिए। यूनिफॉर्म डिस्चार्ज के लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग यहां पर लगभग पास में ही, पास में एक वेसल लगा देते हैं, डिलीवरी पाइप के पास में एक वेसल लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं? पास में एक वेसल लगा देते हैं। यहां पर एक वेसल लगा देते हैं और एक वेसल हम लोग यहां पर, इसे कहा जाता है air vessel. Air vessel, vessel क्या बोला जाता है? Air vessel. अब इसमें होता क्या है मेरे दोस्त, इसमें होता यह है कि यहां पर लिक्विड होता है, और इसके ऊपर एयर होती है। ऐसे यहाँ पर आपको लिक्विड होगा और यहाँ पर क्या होगा, एयर। एयर कंप्रेस फॉर्म में होती, काफी दबाव में होती। अब सुनिए, मैंने आपसे पहले बोला था, शुरू में ही बोला था, क्या बोला था याद रखना, ये जो होता है एयर वेसल हमारा डिलीवरी पाइप में भी लगा रहता है, सक्शन पाइप में लगा रहता है, और इस सिलेंडर के लगभग पास में ही इसको लगाते हैं। कहाँ लगाते हैं? सिलेंडर के जितना पास, इस वाल्व के जितना पास हो सकता है वहां लगाते हैं, कुछ उसका रीजन है। क्लियर? आइए देखते हैं। अब जब इधर तेजी से एक्सलेट करता है, जब इधर तेजी से एक्सलेट करता है तो वेलोसिटी भी बहुत तेजी से बढ़ती है, बढ़ती है, वेलोसिटी भी बहुत तेजी से बढ़ती है, जिसके कारण इतना ज्यादा लिक्विड आता है कि जब ज्यादा, ज्यादा जब लिक्विड आता है तो लिक्विड कहाँ चला जाता है, इधर। क्लियर? और कुछ लिक्विड इधर आ जाता है। अब जब इधर आने लगता है, जब वेलोसिटी कम होने लगती है तो इधर का लिक्विड क्या आता है, इधर आ जाता है। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि एयर वेसल का इस्तेमाल हम इसलिए कर रहे हैं ताकि हमेशा जो लिक्विड आए ये एक औसत वेलोसिटी से आए, मीन वेलोसिटी से आए। किससे आए? मीन वेलोसिटी से, जिससे हमको जो डिस्चार्ज मिले वो यूनिफॉर्म मिले। सेम ऐसे ही इस केस में जब इधर जाने लगता है तो वेलोसिटी बढ़ती है तो लिक्विड इधर चला जाता है, और जब इधर जाने लगता है तो वेलोसिटी घटती है तो लिक्विड इधर। इसका मतलब ये है, इतना याद रखना कि एयर वेसल का इस्तेमाल करके हम लोग क्या कर सकते हैं, डिस्चार्ज को यूनिफॉर्म कर सकते हैं, बस इतना याद रखना है। दूसरी चीज, इससे एनर्जी की सेविंग हो जाती है, एनर्जी को हम सेव कर सकते हैं, एनर्जी को बचा सकते हैं। तीसरी बात, तीसरी बात याद रखना, हम सक्शन पाइप की लंबाई को क्या कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। तीसरी बात, सक्शन पाइप की लंबाई को हम बढ़ा लेते हैं। चौथी बात, चौथी बात, फ्रिक्शन लॉस को हम क्या कर लेते हैं, मिनिमाइज कर लेते हैं। ठीक, छठी बात देखिए, छठी बात यह है कि हम पंप को तेज स्पीड से हम चला सकते हैं। तो कहने का मतलब बहुत ज्यादा तेज नहीं चला सकते, लेकिन हाँ थोड़ा सा, थोड़ा सा हम स्पीड को और बढ़ा सकते हैं। तो एयर वेसल के यूज करने से हम पावर में, एनर्जी में सेव कर ले सकते हैं और साथ-साथ फ्रिक्शन लॉस को कम कर सकते हैं, सक्शन पाइप की लंबाई को बढ़ा सकते हैं, डिस्चार्ज इससे यूनिफॉर्म हो जाता है। तो ये चीज आपको याद रखना है। ठीक, आइए, मैकेनिज्म इसका थोड़ा लंबा है, यहां बताना संभव नहीं है। तो यहां पे लिखा है work saved by the fitting of an air vessel to single acting reciprocating pump. तो सिंगल एक्टिंग रेसिप्रोकेटिंग पंप से हम लगभग इतना बचाते हैं, ये है 89 या 88.4, इतना परसेंट लगभग आपका बच जाता है, पावर की सेविंग होती है। लेकिन यही डबल एक्टिंग रेसिप्रोकेटिंग पंप होता तब आपको इतना, ये डबल एक्टिंग रेसिप्रोकेटिंग पंप है, याद रखना इसमें यहीं पर बच्चा मिस्टेक करेगा, कहेगा सिंगल में, कहेगा सिंगल में, सिंगल में वैल्यू आपकी इतना पावर सेव हो रहा है, डबल में ज्यादा। अरे डबल में इसलिए ज्यादा पावर सेव हो रहा है कि डबल में आप देखिए, डबल की बात देखिए, डबल में लगभग लगभग क्या है, देखो हर जगह आपको डिस्चार्ज मिल रहा है, तो यूनिफॉर्म होने के लिए बस इतने की कमी हो रही है। उसमें क्या है, उसमें अगर देखें तो आप उसमें देखिए, उसमें अगर देखें तो ये तो आपको कमी दिख ही रही है, ये तो कमी आपको दिख ही रही है। तो इसलिए हमारा कहने का मतलब ये है कि जो हमारा डबल एक्टिंग में ज्यादा सेव हो जाएगी, क्योंकि यूनिफॉर्म होने के लिए बहुत ज्यादा आप डिस्चार्ज की जरूरत नहीं है, लेकिन इसमें ज्यादा डिस्चार्ज की जरूरत है, इसलिए इसमें आपको क्या मिलेगा, ज्यादा पावर की जरूरत पड़ेगी। क्लियर? तो एयर वेसल अगर यूज कर लेंगे तो हमारा ज्यादा पावर किसमें सेविंग होगा, इसमें, और इसमें क्या होगा, कम सेविंग। क्लियर? तो देखिए यहां पर तो आप याद रखना डबल एक्टिंग रेसिप्रोकेटिंग पंप में पावर की सेविंग क्या है, उनतालीस दशमलव दो परसेंट हो जाती है, और सिंगल एक्टिंग में आपको पावर सेविंग ज्यादा मिलती है। ये वैल्यू आपको याद रखना है। क्लियर? आइए आइए, discharge of a double acting reciprocating pump. मैंने आपको डबल एक्टिंग रेसिप्रोकेटिंग पंप के बारे में बताया, कौन सा आंसर होगा sir? Single acting reciprocating pump में चौरासी दशमलव आठ सेव होता है, आपके ऑफलाइन वाले नोट्स में लिखा है। नहीं भैया ऐसा नहीं, बच्चे ने गलत लिख लिया होगा तो मैं क्या करूं, बच्चे ने गलत लिख लिया होगा तो क्या कर सकता हूं भैया, मैंने बताया होगा बच्चे, भाई जो नोट्स आपको मार्केट में मिलते हैं वो किसी स्टूडेंट का है? मैं तो आपसे बोल रहा हूं ना, मैं तो आपको रीजन बता रहा हूं ना, रीजन आप देखिए, रीजन देखिए किसमें पावर ज्यादा सेविंग होगी, खुद आप समझ लीजिए। अगर एयर वेसल आप यूज कर रहे हो, आप एयर वेसल यूज कर रहे हो तो सोचिए इसमें ज्यादा आप एनर्जी देखो, इतना एयर वेसल यूज करने से डिस्चार्ज यूनिफॉर्म हो जाएगा, तो सोचिए इतना डिस्चार्ज की मदद करेगा। अगर एयर वेसल ना यूज करते तो आपको इतने डिस्चार्ज और प्राप्त करने के लिए आपको एक दो बार और चलाना पड़ता। आप खुद सोचिए, तो पावर की सेविंग किसमें ज्यादा हो रही है? सिंगल एक्टिंग में ज्यादा सेविंग हो रही है, डबल एक्टिंग में तो बस एक चक्कर और लगा दो हो जाएगा, कह सकते हैं। ये बात तो आप समझिए ना, तो चीजों को रीजन के साथ समझिए ना। अब किसी बच्चे ने नोट्स लिखा होगा तो बताया कुछ होगा, लिख दिया होगा तो मैं क्या कर सकता हूँ ना, वो बात है। इसीलिए तो मैं कहता हूँ कि नोट्स अपने आप बनाओ, फोटो स्टेट नोट्स नहीं। आप कहते हो कि नोट्स दे दीजिए, आप देखिए मैंने जो भेजा होगा नोट्स, आई होप कि आपको नोट्स मैंने जो भेजा है उसमें आप देखिए उसमें क्या लिखा है, मैं देख लेता हूं, वही लिखा है कुछ और लिखा है।
अगर वो लिखा है तो उसको सही कर लीजिएगा, ठीक है ना, फॉर सिंगल एक्टिंग उसको सही कर लेना बाबू, ठीक, उसको आप सही कर लीजिएगा, मैं आपको बता रहा हूँ। हाँ, सिंगल एक्टिंग, तो सिंगल एक्टिंग में ज़्यादा सेव होगा। जो मैंने आपको भेजा है, जो आपको मैंने आज पीडीएफ अपलोड किया, उसमें देखिए, उसमें दिखाया है कि सिंगल एक्टिंग में क्या है, ज़्यादा सेविंग आपको दिखाया है। क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन देखो क्या यार तुम लोग पूछ लेते हो, पूछ रहा है एयर वर्सेस सिंगल एक्टिंग, तो सिंगल एक्टिंग में ये है आपका, यही आंसर होगा। बोलो, जो नोट्स भेजा है उसमें देखिए, जो नोट्स मैंने भेजा है उसमें देखिए आप क्या लिखा हुआ है, उसमें यही तो वैल्यू लिखा है, और डबल एक्टिंग के लिए यही लिखा है जो नोट्स आपको भेजा है। आइए चलिए आइए यहाँ पर double acting reciprocating pump, double acting reciprocating pump में क्या था आपका, two, two L N A L N upon sixty metre cube per second. आइए देखिए, ओके, यहाँ पे आ जाओ। अब यहाँ पे क्वेश्चन दिया है, for a single acting reciprocating pump the theoretical and the actual discharge. देखो अब देखो थ्योरेटिकल एंड एक्चुअल डिस्चार्ज की बात कर रहा है। अब होता क्या है, सुनिएगा मेरी बात को ध्यान से समझिए, जितनी चीजें बताएँ बहुत ध्यान से समझिए, ठीक है ना। ठीक, अब देखिए यहां पर मेरे पास ये क्या है, इस तरीके से है। अब होता क्या है डियर, ध्यान देना, यहां पर लगे रहते हैं रबड़, रबड़ की इस तरीके से लगे रहते हैं डिस्क टाइप। जब इधर आता है बार बार ऐसे ऐसे होता है, तो होता क्या है डियर कि ये काफी घिस जाता है, काफी घिस जाता है। घिसने के कारण जब ये दबाता है तो कुछ लिक्विड क्या होता है, इधर आ जाता है, ये होता है। तो जितना इसने स्वेप्ट किया था, जितना इसने लिक्विड को भरा था, भरा कितना था, ए इंटू एल, इतना भरा था स्वेप्ट वॉल्यूम, ये एरिया इंटू लेंथ, ये स्वेप्ट वॉल्यूम है जो सक्शन स्ट्रोक में इसने सक किया था, इतना वॉल्यूम सक किया था। लेकिन जब दबाता है ना तो क्या होता है कि यहाँ पे जो रबड़ होती है काफी घिस चुकी होती है, तो कुछ लिक्विड इस साइड आ जाता है, तो जितना निकलना चाहिए वो नहीं निकल पाता है। इसका ये मतलब हुआ, इसका ये मतलब हुआ मेरे दोस्त, इसका ये मतलब हुआ कि कुछ लिक्विड जितना इसको देना चाहिए था लिक्विड, उतना लिक्विड दे नहीं पाता है। देना चाहिए अगर उसको ए एल एन अपान सिक्सटी इतना इसको देना चाहिए था, क्यों थ्योरेटिकल, लेकिन इतना नहीं देता, इससे कम देता है, क्योंकि कुछ लीकेज हो जाता है। क्या हो जाता है, लीकेज।
जिसकी वजह से, सुनिए, इसका मतलब कुछ कम देता है, तो जो एक्चुअल डिस्चार्ज मिलता है लीकेज की वजह से, लीकेज, लीकेज की वजह से कम मिलता है, तो एक्चुअल डिस्चार्ज जो होता है थ्योरेटिकल से कम होता है। तो अगर कोई पूछे स्लिप क्या होती, क्या स्लिप क्या होती, तो स्लिप होती है Q theoretical minus Q actual. याद रखना स्लिप हमेशा क्या होगी, पॉजिटिव होती है, ऑलवेज जनरली पॉजिटिव होती है, क्योंकि एक्चुअल डिस्चार्ज थ्योरेटिकल से हमेशा कम होता है। मिलना इतना चाहिए था, लेकिन कुछ लीकेज होने की वजह से आपको जो मिलता है वो कम मिलता है, एक्चुअल डिस्चार्ज थ्योरेटिकल से कम मिलता है। तो अब आपसे कहा जाए परसेंटेज स्लिप क्या होती, स्लिप को हमेशा परसेंटेज में व्यक्त करते हैं, तो Q theoretical minus Q actual divided by Q theoretical multiply hundred, या इसको लिख सकते हैं one minus actual discharge upon theoretical discharge को हम सीडी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सीडी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज। क्या बोलते हैं? कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज। तो वन माइनस सीडी मल्टीप्लाई हंड्रेड, याद रखना। तो स्लिप को हमेशा हम परसेंटेज में व्यक्त करते हैं। अब क्वेश्चन कभी-कभी पूछता है क्या स्लिप पॉजिटिव नेगेटिव हो सकती है? हाँ भाई, स्लिप नेगेटिव हो सकती है। क्वेश्चन है कब हो सकती है? जब पंप बहुत तेजी से आप चलाओ, पंप को बहुत तेजी से चलाओ। जब हम पंप को बहुत तेजी से चलाते हैं तो बहुत तेजी से एक्सलेट करता है। क्या करता है? इधर बहुत तेजी से एक्सलेट करता है। जब इधर बहुत तेजी से एक्सलेट करता है तो लिक्विड बहुत तेजी से आता है, बहुत तेजी से, और एक्सलेशन ज्यादा होने के कारण, एक्सलेशन ज्यादा होने के कारण ये सक्शन स्ट्रोक के दौरान, सक्शन स्ट्रोक के दौरान अगर बहुत तेजी से चल रहा है तो एक्सलेशन बहुत ज्यादा होगा, जिसके कारण ये वाल्व खुलता है और तुरंत ये भी वाल्व खुल जाता है, और कुछ लिक्विड इसमें भी आ जाता है, और उसके बाद कुछ लिक्विड इसमें तो आता ही है। मतलब बहुत तेजी से जब ये चलता है, ओमेगा बहुत ज्यादा होता है, तो जिसके कारण लिक्विड इस इतना तेजी से एक्सेलरेट करता है कि इस वाल्व को भी क्या करता है, खोल देता है। तो कुछ लिक्विड सक्शन स्ट्रोक के दौरान ऑलरेडी इसमें आ जाता है। किसमें आ जाता है? इस डिलीवरी पाइप में आ जाता है। और जब ये इसको दबाता है तो ये लिक्विड तो निकलता ही निकलता है, जो यहां पर सक्शन के दौरान जो स्टोर है लिक्विड वो तो निकलेगा ही, साथ-साथ ये भी लिक्विड निकल जाता है। इसलिए कहते हैं कि एक्चुअल डिस्चार्ज थ्योरेटिकल से क्या हो गया, बड़ा हो गया। तो अगर आपसे कहा जाता है कि ये बताइए किस कंडीशन में स्लिप नेगेटिव होगी, जब सक्शन पाइप, जब आप कहोगे जब pump is running at the high RPM, अगर पंप को हाई आरपीएम से चला दिया जाए तो ड्यूरिंग द सक्शन स्ट्रोक कुछ पानी ऑलरेडी डिलीवरी पाइप में पहुंच जाता है। जब पानी, जब जब पंप डिलीवर करती है तो ये एडिशनल डिस्चार्ज उसको मिल जाता है, जिसके कारण जो एक्चुअल डिस्चार्ज है थ्योरेटिकल से बढ़ जाता है, only one case. Otherwise slip हमेशा क्या होती है, पॉजिटिव होती है, ध्यान रखिएगा। ये बात क्लियर हो गई, बात क्लियर हो गई। तो मैंने ये आपको बता दिया। अब सवाल है यहाँ पे क्वेश्चन क्या कह रहा है, for a single acting reciprocating pump if theoretical and actual discharge are इतना, आपको एक्चुअल डिस्चार्ज और थ्योरेटिकल, मतलब थ्योरेटिकल डिस्चार्ज ए है, एक्चुअल डिस्चार्ज ए है, then slip of the pump will be approximately, तो आप निकाल सकते हो थ्योरेटिकल माइनस एक्चुअल, थ्योरेटिकल में से एक्चुअल आप घटा दो 5.6 लीटर और ये हो गया आपका 4.6 डिवाइडेड बाई 5.6 मल्टीप्लाई 100, तो ये आ जाएगा डियर, यहाँ से आ जाएगा वन, वन पॉइंट सिक्स, सौ से मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई 100, आंसर जो आएगा पाँच दूना दस, ये लगभग आपका 17.8 के करीब आएगा। स्लिप समझ में आया कि नहीं? पहले बताओ स्लिप समझ में आई कि नहीं? आपको स्लिप समझ में आया कि नहीं? पहले बताइए स्लिप के बारे में आपको आइडिया लगी कि नहीं? जितना मैं पूछूँ उतना बताओ, बोलिए समझ में आया? अब याद रखना अगर स्लिप 2% है या उससे कम है, स्लिप, स्लिप जो है, स्लिप अगर जो है 2% से कम है या 2 है तो मानते हैं कि पंप अच्छी है, पंप क्या है, अच्छी है। अदरवाइज हम पंप को मानते हैं कि गड़बड़ है। बात क्लियर हो गई। तो मैक्सिमम मतलब स्लिप 2% तक अगर है या उससे कम है तो ठीक ठाक पंप है, कोई दिक्कत नहीं। अदरवाइज पंप को खोल के रिपेयर करने की जरूरत है। ठीक, आइए। The centrifugal pump impeller maximum vane, vane exit angle, मतलब जब पानी बाहर निकल रहा है वेन से, तो ज-, देखिए वेन, वेन की बात समझिए, ये हमारा इम्पेलर है, ये क्या है, इम्पेलर, ये इम्पेलर, ये इम्पेलर, इम्पेलर से क्या होगा, पानी ऐसे बाहर निकलेगा, निकलेगा। ये इम्पेलर से पानी क्या हुआ, बाहर निकला, इसे हम बोलते हैं रिलेटिव। ये है 1 पॉइंट, इनलेट पॉइंट, ये क्या है 2, और इसे इम्पेलर का क्या बोलते हैं, वेन बोलते हैं, इसे इम्पेलर वेन बोलते हैं। ये इम्पेलर की वेन है, इम्पेलर का क्या है, वेन है। यहां से लिक्विड एंट्री करेगा और यहां पर निकलेगा, इसे इनलेट पॉइंट बोलते हैं, इसे आउटलेट। सेंट्रीफ्यूगल पंप में रेडियल फ्लो होता है, कैसे रेडियल, इन साइड से आउटवर्ड होता है, ठीक, इसे हम बोलते हैं वेन। अब पंप जब इधर चलती है तो वेन किधर होते हैं, बैकवर्ड डायरेक्शन में होते हैं, क्लियर। अब देखो ये जब पानी बाहर निकलेगा, पानी जब बाहर निकलेगा मेरे दोस्त समझिएगा, इसे बोलते हैं 2 पॉइंट पर पानी का वेग वेन के सापेक्ष, पानी का वेग किसके सापेक्ष, वेन के सापेक्ष, किसके सापेक्ष, वेन. तो वाटर की वेलोसिटी वेन के सापेक्ष पॉइंट टू मतलब एग्जिट पर जो होती है उसे बोलते हैं रिलेटिव वेलोसिटी। अब अगर इसी में वेन की वेलोसिटी जोड़ दें, जो वेन की वेलोसिटी यहाँ you to बराबर क्या होगा, pi D two N upon sixty. Dear अगर इसको हम ऐसे एक बार फिर आपको दिखाएं तो देखिए ध्यान देना डियर, यहाँ का डाया डी वन कहा जाएगा और ये डाया क्या कहा जाएगा, डी टू कहा जाएगा। ठीक, फिर एक फोटो आपको बना के दिखाते हैं। आप देखो, आप डियर यहाँ पे समझने की कोशिश करें, आप बहुत ध्यान समझें। ये पॉइंट वन है, ये पॉइंट टू है। अगर मैं डियर यहाँ पर बात करूं you to, भाई जब ये चीज नाच रही है, रोटेट कर रही है ना ऐसे एन आर पी एम से, तो याद रखो यहाँ पर वेलोसिटी क्या होगी, you one होगी। तो वन पॉइंट पर, इनलेट पॉइंट पर, जहाँ से इनलेट करके बाहर निकलता है, ये इनलेट है आउटलेट, ये वन पॉइंट है टू है, ये इनलेट है आउटलेट, ठीक। यहाँ पर वेलोसिटी you one है, यहाँ पर वेलोसिटी you to है। अब बताओ कोई चीज रोटेट कर रही हो तो you one बराबर क्या लिखोगे, you one बराबर क्या लिखोगे बताओ, ये आर वन है और ये क्या है are to है, आर वन और are to क्या लिखते हो, आर वन ओमेगा और you to बराबर क्या लिखते हो, are to omega. इसको लिखोगे तो pi D one N upon sixty और इसे क्या लिखोगे, pi D two N upon sixty. वही मैं कह रहा हूं, अगर इसमें हम इसको जो हमारी रिलेटिव वेलोसिटी अगर you to इसमें जोड़ दें तो ये क्या आ जाएगा मेरा we to आ जाएगा, एक्चुअल वेलोसिटी। तो डियर याद रखना ये जो एंगल आपको यहां पर दिख रहा है, this angle is known as beta. इसे क्या कहा जाता है, बीटा बोला जाता है। इसे क्या बोलते हैं, बीटा बोलते हैं। तो यही आपका वेन एंगल कहा जाता है, जो यहाँ पर एंगल है वही वेन एंगल है। तो बीटा को वेन एंगल, और बीटा का मान कितना रखते हैं, 20 से 25 डिग्री रखा जाता है। कितना रखा जाता है, 20 से 25 डिग्री रखा जाता है। और आपको याद रखना है अगर बीटा की वैल्यू 90 से कम है तो याद रखना सेंट्रीफ्यूगल पंप की इफिशियंसी क्या होती, काफी ज्यादा होती। इसीलिए जब हमारी वेन, जब पंप इस डायरेक्शन में चलता है तो वेन किधर होती, बैकवर्ड डायरेक्शन में होती है। आप चाहें तो वेन को इस डायरेक्शन में रख दे, आप ऐसे इसी डायरेक्शन में नाच रही है और फॉरवर्ड डायरेक्शन, जिस डायरेक्शन में रोटेशनल है उसी डायरेक्शन में आप देख रहे हैं वेन है, इसे बोलते हैं फॉरवर्ड वेन। आप चाहें तो वेन को बैकवर्ड कर सकते, आप चाहें तो वेन को क्या कर सकते हैं, रेडियल बना सकते हैं। लेकिन इन सब तीनों केसेज में याद रखना सबसे ज्यादा इफिशियंसी तब आपको मिलेगी जब वेन्स क्या होंगी, बैकवर्ड। रोटेशन इधर है लेकिन वेन्स किधर है, इधर है, ठीक। यहां पर क्या है, फॉरवर्ड। फॉरवर्ड में क्या होता है, बीटा का मान 90 से ज्यादा होता है, रेडियल में बीटा का मान क्या होता है, 90 होता है। तो सबसे ज्यादा इफिशियंसी कब मिलेगी, जब वेन एंगल, मतलब या कहें बीटा, वेन एंगल का मान 90 से कम है, मतलब बैकवर्ड वेन्स है, उससे कम आपको रेडियल में मिलेगी, सबसे कम इफिशियंसी फॉरवर्ड में मिलेगी। तो कई बार एग्जाम में क्वेश्चन में पूछा गया कि सेंट्रीफ्यूगल पंप जो होती है उसमें वेन्स को कैसे रखा जाता है, बैकवर्ड डायरेक्शन। बैकवर्ड में क्यों रखा जाता है, ताकि बीटा 90 से कम हो। बीटा 90 से कम होगा तो उससे फायदा क्या है, उससे हमारा जो, अ, कहने का मतलब है कि जो हमको इफिशियंसी मिलेगी, जो आउटपुट मिलेगा वो क्या मिलेगा, ज्यादा मिलेगा। ये चीज आपको ध्यान रखना है, ठीक। आइए, तो कितना रखते हैं, ज्यादातर कितना रखते हैं, 20 से 25 डिग्री रखते हैं, उसके पीछे रीजन क्लियर।
लाइक कूलर का फैन, हाँ ठीक है, आइए ये बात क्लियर, ओके आइए। यहाँ लिखा है देखिए, ये हाई इफिशियंसी पंप, एक पंप है जिसकी इफिशियंसी क्या है, हाई है, ठीक है, is required to for low discharge. कह रहा है एक पंप है जिसकी इफिशियंसी काफी ज्यादा होती है, अच्छा एक ऐसी पंप जिसकी इफिशियंसी बहुत ज्यादा है लो डिस्चार्ज के लिए और हाई हेड के लिए, और उसकी कह रहा है लो मेंटेनेंस कॉस्ट, अच्छा delivery of water need not be continuous, कह रहा है कि जो उसमें वाटर की जो डिलीवरी है वो नीड नॉट, वो कंटिन्यूअस नहीं है। The pump need not run at high speed, pump को बहुत तेजी स्पीड से नहीं चलाया जा सकता है। बताइए किस पंप के बारे में ज्यादा बातें हो रही हैं, ज्यादा किस पंप के बारे में बात हो रही है। इसमें अगर ज्यादातर बातें देखें तो जो रेसिप्रोकेटिंग पंप होती है इसकी इफिशियंसी काफी हाई होती है। देखिए जब दोनों को कंपेयर अगर कर रहे हैं तो कंपेयर का मतलब जब आप कंपेयर करें तो कोई चीज समान कर दें तब बात बनती है, अदरवाइज नहीं। तो हमारा कहने का अगर सेंट्रीफ्यूगल पंप की बात करें आप और रेसिप्रोकेटिंग पंप बात करें तो एक बात बताओ, अगर ध्यान से देखो तो ये डिस्चार्ज आपको क्या देगा, कम देगा, लेकिन ये क्या देगा, डिस्चार्ज ज्यादा देगा। ये हाई हेड के लिए इस्तेमाल होगा, ये किसके लिए आपका लो हेड के लिए इस्तेमाल होगा, क्लियर। तो यहाँ पर जो बातें हो रही वो किससे रिलेटेड बातें हो रही, ये यहाँ पर रेसिप्रोकेटिंग पंप से रिलेटेड बात हो रही। किससे हो रही है, रेसिप्रोकेटिंग पंप से। ये चीज ध्यान रखना है। बाकी ये चीजें आएंगी, एयर लिफ्ट पंप क्या, HYDRAULIC रम क्या है, ये चीजें मैं आगे अभी आएगा वहां पे मैं आपको बताऊंगा, ठीक है ना। आइए, ड्यूरिंग द सक्शन स्ट्रोक क्या कह रहा है, during the suction stroke of a reciprocating pump the separation में भी, सेपरेशन कहां हो सकता है, सेपरेशन कब सेपरेशन हो सकता है बताइए। सेपरेशन का मतलब क्या है पता है? सेपरेशन का ये मतलब है, ध्यान देना, सेपरेशन का क्या मतलब, देखो अभी आप समझ जाओ बहुत अच्छे से, हमको बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बस क्वेश्चन को ध्यान से समझिए, बस बहुत कुछ सीखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। अगर नहीं भी पढ़े हो तो भी बहुत सारी चीजें सीख जाओगे। आइए मेरे दोस्त यहाँ पे देखिए, यहां पर देखिए, अब होता क्या है कि जब एक तेजी से इधर बढ़ेगा, अगर इसकी स्पीड ज्यादा है, बहुत तेजी से इधर आया, तो यहां अचानक क्या हो जाएगा, वैक्यूम क्रिएट होगा। क्या होगा, वैक्यूम क्रिएट होगा, वैक्यूम क्रिएट, और लिक्विड यहां पर आएगा। अब आप जानते हो कि अगर वैक्यूम बहुत ज्यादा क्रिएट हो गया, यहां का प्रेशर एटमॉस्फेयर प्रेशर से बहुत कम हो गया, यहां का प्रेशर इतना कम हो गया कि जो लिक्विड का वाइपर प्रेशर है उससे भी कम हो गया, जो लिक्विड का प्रेशर है, वाइपर प्रेशर है, वाष्पदाब, उससे भी कम हो गया यहाँ का प्रेशर, तो क्या होगा, जो इस लिक्विड में जो लिक्विड यहाँ पर पहुंचेगा तो वेपराइज हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वेपराइज हो जाएगा, या इसमें जो गैसें घुली हुई है वो यहाँ पर बाहर आ जाएंगी, बाहर आ जाएंगी। अच्छा, फिर जब पिस-, जब ये दबाएगा तो क्या होगा पता है कि जो बबल्स इसमें है, जो बबल्स है वो क्या होगा, प्रेशर के कारण फूटेंगे। कहां पर? इन्हीं बाउंड्रीज के पास आके, जिसके कारण कैविटेशन की संभावना बन जाएगी। क्या बन जाएगी? कैविटेशन। इसका मतलब है सेपरेशन कब कहां हो सकता है, यहीं से शुरू होगा separation. Flow separation suction beginning at the suction stroke. जब सक्शन स्ट्रोक शुरू होने वाला है तभी होगा सेपरेशन। बात क्लियर? तो आंसर क्या होगा बताइए? The, the at the beginning of the suction stroke. समझ में आया? जैसे आप सक कर रहे हैं, बहुत तेजी से जब सक करेंगे तो सट से यहां से क्या क्रिएट होगा? सक्शन। और यहां का प्रेशर इतना कम हो जाएगा कि जो लिक्विड यहां आएगा उसके अंदर जो गैसें घुली हो बाहर आ जाएंगी बबल के फॉर्म में, या लिक्विड ही वेपराइज हो जाएगा, जिसके कारण यहां पे क्या हो जाएगा? बबल हो जाएगा। यही बबल धीरे धीरे आगे आएंगे। जब ये डिलीवरी स्ट्रोक पड़ेगा तो इसके ऊपर क्या पड़ेगा? प्रेशर पड़ेगा। और जब प्रेशर आएगा तो जाके बाउंड्री के पास क्या करेंगे? ब्लास्ट कर जाएंगे। क्लियर? बोलो, बात समझ में आया कि नहीं? जल्दी से बताओ। एट द बिगिनिंग स्ट्रोक, बात क्लियर? आइए, ये क्या लिखा है? ये single acting reciprocating pump running at the high RPM, ये आपको दिया है 50 आरपीएम से डिलीवर इतना डिस्चार्ज, आपको डिस्चार्ज भी दिया गया है। क्यों, क्यों दिया गया है? The diameter of piston, diameter of piston दिया गया है, मतलब पिस्टन का डायमीटर दिया गया, पिस्टन, इसका मतलब एरिया आप निकाल सकते हो, पाई डी स्क्वायर बाई फोर, ठीक। अच्छा, क्यू भी आपको दिया गया, Q zero point zero one metre cube per second, ठीक, ओके। एन दिया गया है, N that is a 50 RPM, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। द स्ट्रोक लेंथ एल भी दिया गया, वाह भाई वाह, 400 एम एम, बहुत अच्छी बात। The theoretical discharge of the pump, मतलब क्यू थ्योरेटिकल क्या होगा, A L N upon 60 metre cube per second. बाबू यहाँ पे आंसर रखेंगे, आपको मीटर क्यूब पर सेकंड में मिलेगा, किसमें? मीटर क्यूब। अब इसी में 1000 से मल्टीप्लाई कर देना तो आपको आ जाएगा लीटर पर सेकंड, क्योंकि 1 मीटर क्यूब इक्वल टू क्या होता है, 1000 लीटर। क्या होता है? 1000 लीटर। क्लियर? तो ये आप सॉल्व करेंगे, आंसर आपको मिल जाएगा। आंसर मेरे पास मौजूद है, आंसर मैं बता दे रहा हूं 10.51 ये आ जाएगा, ten, 10.5 लीटर पर सेकंड ये आंसर होगा। क्लियर? 10.5 लीटर पर सेकंड आ जाएगा कि नहीं, जल्दी से बताइए। बस आप ध्यान से बने रहिए, ठीक है ना, बने रहिए। आप बने रहेंगे तो मैं आपसे बातचीत होती रहेगी, तो उससे क्या होगा, आपको कहाँ समझ में आ रहा, कहाँ नहीं समझ में आ रहा, मैं एक्सप्लेन करता जाऊंगा। आप सो जाएंगे तो मैं भी अपना तेजी से निपटा के निकल लूंगा। हमको लगेगा कि मैं अपनी समझ से बहुत अच्छा पढ़ा रहा हूँ, समझ रहे हैं ना। और आप जब मेरे से कहेंगे तो कहूँगा यूट्यूब पे लेक्चर है, जाके देख लो, वहाँ बहुत डिटेल में पढ़ाया हूँ।
ठीक ना, क्योंकि ये सारी चीजें कोई दिक्कत बड़ी बात नहीं है, सारा चीज। आइए, द फंक्शन ऑफ लिखा है, the function of an air vessel in a reciprocating pump. अभी आपको बताया कि रेसिप्रोकेटिंग पंप में एयर वेसल का काम क्या है, मैंने आपको पहले ही बता रखा है कि function of an air vessel, air vessel को हम क्या बोलते हैं, वायु पात्र। क्या बोलते हैं, वायु पात्र बोलते हैं। और याद रखना इसकी जो साइज होती है ना, काफी बड़ी साइज होती है, याद रखना छोटे मोटे एयर वेसल नहीं होते हैं। जो हमारा सिलेंडर है ना, उसके छह से नौ गुना होता है आयतन। सोचिए एयर वेसल जो होता है मेटेलिक होता है, और उसका जो वॉल्यूम होता है ना, वो जो हमारा सिलेंडर है उसके छह से नौ गुना होता है, काफी बड़ा होता है भाई साहब, छोटा मोटा नहीं होता है, काफी बड़ा होता है, ध्यान रखना। अगर आपसे कोई पूछता है कि ये बताइए वायु पात्र की साइज क्या होती है, तो भैया वायु पात्र की साइज काफी बड़ी होती है, छोटे मोटे नहीं होते वायु पात्र। आपको लगे कि नहीं भैया एयर वेसल बहुत छोटा होता है, नहीं भैया ये काफी बड़ा होता है, इस चीज को आपको ध्यान रखना है। क्लियर? हाँ, काफी बड़े होते हैं। तो इससे क्या है कि ए, तो एयर वेसल की जो साइज होती है, साइज याद रखना, साइज क्या होती है, लगभग छह से नौ गुना होता है, गुना इसका वॉल्यूम होता है, वॉल्यूम ऑफ जो हमारा सिलेंडर होता है, सिलेंडर के। और एक बात और याद रखना, जैसे इंजन में फ्लाई व्हील का काम है, इंजन में किसका काम है, फ्लाई व्हील का काम है, उसी तरीके से याद रखना एयर वेसल का काम रेसिप्रोकेटिंग पंप में। बस एयर वेसल का इस्तेमाल करके हम क्या करते हो, यूनिफॉर्म क्या बना लेते हैं, हम लोग यूनिफॉर्म बना लेते हैं क्या, डिस्चार्ज। क्लियर? तो अगर कोई पूछता है आपसे कि एयर वेसल किस तरीके से काम करता है, कह देना जैसे फ्लाई व्हील इंजन में काम करता है, फ्लाई व्हील का काम इंजन के लिए है, उसी तरीके से यहां याद रखना एयर वेसल का काम रेसिप्रोकेटिंग पंप में क्या करता है, एक continuous supply of water at the uniform rate. मतलब है डिलीवरी पाइप और सक्शन पाइप में जो वेलोसिटी होती है उसको यूनिफॉर्म बनाए रखता है। मतलब जो डिलीवरी पाइप है और जो सक्शन पाइप है इसमें जो वेलोसिटी होती है ना, मीन वेलोसिटी के बराबर रखता है। किसके बराबर? मीन वेलोसिटी के बराबर रखने की ये प्रयास करता है। और जब ये वेलोसिटी मीन से ज्यादा होती है, जब पानी का वेलोसिटी मीन वेलोसिटी से ज्यादा होने लगती है, तो डिस्चार्ज कौन ले लेता है? Air vessel. ऐसे डिलीवरी पाइप में जब पानी का वेग मीन वेलोसिटी से ज्यादा होता है तो डिस्चार्ज कौन ले लेता है? एयर वेसल ले लेता है। और जैसे कम होता है तो ये दे, तुरंत क्या करता है? दे देता है। तो यूनिफॉर्म फ्लो रेट को continuous supply of the water at the uniform rate, इसका यही काम है। तो एयर वेसल क्या करता है? रेसिप्रोकेटिंग पंप में continuous supply of water at uniform rate. ठीक, बात क्लियर हुई? बताओ ये बात क्लियर हो गई कि नहीं?
क्लियर। और ये भी कह सकते हैं कि जो कैविटेशन के चांसेज हैं, कैविटेशन, कैविटेशन चांसेज, कैविटेशन के चांसेज को कम कर देता है, को कम कर देता है, कर देता है, ये भी याद रखना, देता है याद रखना, ठीक। और जो एक्सेलरेशन हेड है ये भी याद रखना, एक्सेलरेशन हेड, हेड को कम करता है, हेड को कम करता है। ये दो बातें याद रखना कि जो फ्लो सेपरेशन हो सकता था, क्या फ्लो सेपरेशन, फ्लो सेपरेशन को कम करता है, याद रखना बस। अगर आपसे पूछता है कि एयर वेसल का काम क्या है तो कह, कह देना एक्सेलरेशन हेड को कम करता है, कैविटेशन चांसेस को कम करता है, फ्लो सेपरेशन को कम करता है और सक्शन पाइप और डिलीवरी पाइप में वेलोसिटी को यूनिफॉर्म बनाए रखता है, जिसके कारण आपको यूनिफॉर्म रेट से क्या मिलता है, डिस्चार्ज मिलता है। एंड हो गया, ये क्या हो गया, अच्छा सही है, इधर फ्लक्चुएट कर रहा था, ठीक, बात क्लियर। ये तीन बातें आप इंपॉर्टेंट तरीके से याद रखिएगा। ये ऐसे इधर उधर हो रहा था, पता नहीं ये जो स्क्रीन है ना, स्क्रीन ऐसे जा रही थी हाँ, मच्छर की वजह से। इस पे मच्छर बैठेगा तो इधर उधर होगा। हाँ हाँ, ओ माउस तो यहाँ देखिए बंद हो गई ना, आवाज आ रही है, चलिए। ठीक, चलिए आवाज है, ठीक है। और मैंने क्या बताया था, एयर वेसल का यूज करके पंप को हाई स्पीड से आप चला सकते हैं, हाई स्पीड से पंप को चला सकते हैं, हाई स्पीड से पंप को चला सकते हैं, याद रखना, पंप को चलाया जा सकता है, को चल, चलाया जा सकता है, चलाया जा सकता है, ये भी याद रखना, ठीक। फ्रिक्शन लॉस जो इस पाइप में और इस पाइप में जो फ्रिक्शन लॉस हो रहा था उसको भी आप क्या कर सकते हैं, कम किया जा सकता है। देखो आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि एक्सेलरेशन हेड को क्या कर सकते हैं, कम कर सकते हैं, बस रिड्यूस कर सकते हैं एक्सेलरेशन हेड को। इतनी सी चीज़ आपको याद रखना है, मैं पहले बता दे रहा हूँ। मैं आपको फिर बता रहा हूँ कि सारी चीज़ें आप नहीं सीख सकते हैं इस छोटी सी क्लास में। बस आपको याद रखना, एग्जाम में आएगा तो ये नहीं पूछेगा एक्सेलरेशन हेड क्या होता है, आपसे नहीं पूछेगा, मैं फिर बता दे रहा हूँ। तो आपको सिर्फ क्या याद, अभी मैं आपको वेलोसिटी निकलवाऊं एस एम की और उसके बाद एक्सेलरेशन निकलाऊं और इसको बैलेंस करूं, कंटिन्यूटी इक्वेशन लगा के कोई मतलब का नहीं निकलेगा, ठीक ना, उससे आपको जानने की कोई ज़रूरत नहीं। बस इसमें इतना भी याद रखिए कि एक्सेलरेशन हेड को ये रिड्यूस करता है, फ्रिक्शन लॉसेस को कम करता है। फ्रिक्शन लॉस को क्यों कम करता है, ये देखो एच एफ बराबर आप पढ़े हो four F L V square upon two G D. अब देखो जो वेलोसिटी है वो बढ़ ही नहीं पा रही, ज़्यादा हो ही नहीं पा रही, मतलब जब ज़्यादा होती है तो उसको मीन, जो एयर वेसल है हमेशा मीन पे लाने की कोशिश करता है, तो वेलोसिटी ज़्यादा हो ही नहीं सकती है, तो जो फ्रिक्शन के कारण जो हेड लॉस है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। क्लियर। वेलोसिटी को ज़्यादा मीन से बढ़ने ही नहीं देता, क्योंकि वेलोसिटी अगर बढ़ेगी तो लॉस ज़्यादा बढ़ेगा सक्शन पाइप में डिलीवरी, तो फ्रिक्शन लॉस को भी कम कर लेता है। क्लियर। हाँ बस देखो विशाल, एक्चुअली में क्या है ना, अभी आप इसको समझने की कोशिश करेंगे तो एक्सेलरेशन हेड ऐसा कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत छोटी चीज़ है मतलब, लेकिन हम नहीं चाह रहे हैं कि ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाए। अभी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाए दिक्कत होगी। हमको क्या करना, हम देखिए आपको शुरू में हमने आपको ये नहीं बताया, देखिए यहाँ पर आपको लिखा डिस्चार्ज बढ़ाओ, क्या लिख दिया आ, आपके सामने लिखा था, ए, क्या लिखा था, A R omega square sine omega T, ये लिखा था ना ए आर ओमेगा। अभी कहाँ से आया हमने आपको नहीं बताया, नहीं बताया ना, यही इसीलिए नहीं बताया। बस आप जान लीजिए चीजें आपके क्वेश्चन हो जाने चाहिए बस। अभी क्या है, जो जो चीजें आपको बताई जा रही उसको याद रखिए। एग्जाम जब SSC JE का हो जाए तो आप क्या करिएगा, लेक्चर यूट्यूब पे मेरे पड़े हैं, आराम से देखिएगा रेसिप्रोकेटिंग पंप क्या है, और मैं एक दो लेक्चर और अपलोड करने वाला, इंडिकेटर डायग्राम क्या है, कैसे लॉसेज होते हैं, एयर वेसल की थ्योरी क्या है, वो सब बाकायदे एकदम बिंदास आप देख लीजिएगा, मस्त हो जाएंगे आप, मतलब आपको दिखने लगेंगी चीज़ें, बस एक बार आपको देखने की ज़रूरत है। तो इसलिए अभी क्या है, जितना इंपॉर्टेंट है उतना आप पढ़ लीजिए, ठीक है ना, तो इसलिए परेशान ना हो। इसलिए मैं आपको बार बार चीज़ें बता दे रहा हूँ कि एयर वेसल का यूज़ करके इसे हाई स्पीड से पंप को चलाया जा सकता है। दूसरी चीज़, सक्शन, सक्शन पाइप की लंबाई को बढ़ाया जा सकता है, सक्शन हेड को बढ़ाया जा सकता है। फ्रिक्शन के कारण डिलीवरी पाइप और, अ, सक्शन पाइप में होने वाले लॉसेज को कम किया जा सकता है, फ्लो सेपरेशन को कम कर सकते हैं, कैविटेशन के चांसेस को कम कर देता है, एक्सेलरेशन हेड को रिड्यूस कर देता है। इतनी चीज़ आपको समझ के रखना है, ठीक है ना। हाँ, क्योंकि भाई आप एक बात बताओ, जो चीज़ मैंने लगभग 20-22 दिन में पढ़ाता हूँ, लगभग मान के चलिए 40-50 घंटे पढ़ाता है, 40 घंटे, वो चीज़ आपको 2 घंटे या 4 घंटे या 6 घंटे में कैसे हो जाएगा? नहीं हो पाएगा ना। तो यह ऐसे ही होगा। जो यूज है, फंक्शन ऑफ एयर वेसल क्या है, तो एयर वेसल का काम क्या है, हाई स्पीड को पंप को चलाना, पंप को हाई स्पीड से चला सकते हो। इसकी साइज क्या होती है, जो हमारा सिलेंडर की साइज होती है उसके 6 से 9 गुना होती है। एयर वेसल का काम है कि डिलीवरी पाइप और सक्शन पाइप में वेलोसिटी को यूनिफॉर्म बनाए रखना, मतलब मीन वेलोसिटी के करा-, बराबर बनाए रखना। ये एक्सेलरेशन हेड को कम करता है, कैविटेशन के चांसेस को कम कर देता है, फ्लो सेपरेशन को कम कर देता है, फ्रिक्शन के कारण होने वाले हेड लॉस को कम करता है, डिस्चार्ज को यूनिफॉर्म बनाए रखता है। इतनी बात आपको याद रखना है जो रिजल्ट है। ठीक, आओ फिर लिख रहा है as compare to the reciprocating pump the discharging capacity of centrifugal pump is more. कह रहा है कि discharging capacity of centrifugal pump is more, where is the pressure head. अब बताइए as compare to reciprocating pump, reciprocating की तुलना में रेसिप्रोकेटिंग पंप कम डिस्चार्ज देता है, सेंट्रीफ्यूगल पंप ज्यादा डिस्चार्ज देता है, आपको पता ही है। तो अब ये कह रहा है कि रेसिप्रोकेटिंग पंप जो है हाई हेड के लिए, किसके लिए, हाई हेड के लिए सुटेबल है, जबकि मेरा सेंट्रीफ्यूगल पंप किसके लिए है बताइए भाई, लो हेड के लिए सुटेबल है। किसके लिए, लो हेड के लिए। तो क्या कह रहा है, less as compare to the reciprocating pump. आइए एयर वेसल यूज्ड, अब देखिए इसको चलिए बताइए, अब बताओ, अभी आपको इतनी चीजें बताया, अब जल्दी से बताओ मैंने क्या क्या बताया। मैंने बताया कि एयर वेसल का यूज करके आप क्या कर सकते हैं, डिस्चार्ज को यूनिफॉर्म कर सकते हैं, इससे एक्सेलरेशन हेड सक्शन पाइप और डिलीवरी पाइप में कम हो जाता है, कैविटेशन के चांसेज और सेपरेशन के चांसेज कम हो जाते हैं। मैंने कहा कि पंप को बहुत हाई स्पीड से चलाया जा सकता है, एयर वेसल का यूज करके डिस्चार्ज को बढ़ाया जा सकता है, सक-, ये बोला कि सक्शन पाइप की लंबाई बढ़ाई जा सकती है, फ्रिक्शन के कारण होने वाले हेडलॉस को कम किया जा सकता है, चाहे वो सक्शन पाइप हो चाहे डिलीवरी पाइप में, और इससे पावर की सेविंग होती है। ये बातें आपको बताया कि पावर की। अब बताइए air vessel use in reciprocating pump, reciprocating pump में एयर वेसल का यूज क्यों करेंगे? Reduction of suction head, rise in delivery head, increase the supply of water, continuous supply of water at the uniform rate. ये हो गया बस। ये ऐसे ये सब आए हुए क्वेश्चन है, ये जेई में आए हुए क्वेश्चन है। मैंने कोई क्वेश्चन इसमें बनाया नहीं है, जो क्वेश्चन बनाए थे मैंने उम्मीद बैच में कराया था, जो आपने यूट्यूब पे देखा है, उसमें सब बनाए हुए क्वेश्चन थे। इसमें वही क्वेश्चन रखे जो ए जेई में आए हुए हैं, ठीक है ना। आओ यहाँ पे देखो, ये यहाँ पे क्या लिखा है, ये डबल एक्टिंग डुप्लेक्स रेसिप्रोकेटिंग। अब देखो डबल एक्टिंग का क्या मतलब हुआ कि जो पिस्टन है उसके दोनों साइड, मतलब सक्शन के टाइम भी लिक्विड देगा और डिलीवरी के, मतलब दो डिलीवरी पाइप, दो, दो सक्शन पाइप और दो, दो डिलीवरी पाइप, ठीक। तो डबल एक्टिंग का म-, मतलब है जो पिस्टन है उसके दोनों साइड लिक्विड रहेगा, सक्शन के दौरान भी पानी निकलेगा, डिलीवरी के टाइम। और यहाँ पे क्या लिखा है, डुप्लेक्स। डुप्लेक्स का मतलब है कि वहां पर दो सिलेंडर होंगे, दो सिलेंडर काम करेगा, समझ रहे हैं ना। जैसे आपको ऐसे मैं थोड़ा सा समझाने की कोशिश करता हूं, जैसे आप क्या करिए, दो क्रैंक, एक क्रैंक ऐसे लगा दीजिए, एक क्रैंक इधर लगा दीजिए। ये वाला क्रैंक क्या करेगा, इधर काम करेगा, ये वाला क्रैंक इधर का काम करेगा। तो आप ऐसे क्या कर रहे हैं, दोनों साइड, समझ रहे हैं ना। एक बार ये नाच रहा है तो आप सोचिए इधर से भी पानी निकलेगा, इधर से भी निकलेगा। तो आप बताइए, एक इधर एक सिलेंडर मान लो लगा हुआ है, फॉर एग्जाम्पल एक सिलेंडर इधर लगा हुआ है, यहां भी आपकी दो सक्शन पाइप है, दो डिलीवरी पाइप है, क्लियर। यहां भी दो सक्शन पाइप है, दो डिलीवरी पाइप है, क्लियर। अब ये पानी आके कहीं जा रहा होगा, तो होगा क्या, जब ये एक चक्कर लगाएगा तो सोचिए यहां से दो बार पानी, आपको पता है ना कि कितना डिस्चार्ज देगा, डबल एक्टिंग कितना देता है, two A L N upon sixty, और इधर से भी आपको मिलेगा two L N upon sixty, मिलेगा कि नहीं। इसका मतलब है, इसका क्या मतलब है कि डुप्लेक्स का मतलब होता है टू सिलेंडर, क्या बोलते हैं, टू सिलेंडर। सिंप्लेक्स, अगर यहां पे लिखा होता है सिंप्लेक्स, सिंप्लेक्स, सिंप्लेक्स का मतलब होता है एक सिलेंडर, एक सिलेंडर, ठीक। अगर आप ट्रिप्लेक्स कहते हैं, ट्रिप्लेक्स, ट्रिप्लेक्स का मतलब मेरे दोस्त होता है तीन सिलेंडर, क्या, तीन सिलेंडर। अगर होता है क्वाड्रप्लेक्स, इसका मतलब होता है चार सिलेंडर। तो देखिए अब सवाल उठता है कि भाई सिलेंडर तो समझ गए कितने सिलेंडर होंगे, दो सिलेंडर होंगे, दो सिलेंडर होंगे, ठीक। लेकिन पिस्टन कितने होंगे? अरे भाई एक पिस्टन यहां पर होगा मेरे दोस्त, एक पिस्टन यहां पर होगा और एक पिस्टन यहां पर होगा। तो कहने का मतलब कितने पिस्टन होंगे? तो डुप्लेक्स में कितने पिस्टन, दो पिस्टन दो सिलेंडर, तो दो पिस्टन। अगर सिंप्लेक्स होता है, सिंप्लेक्स का मतलब सिर्फ एक, एक, डुप्लेक्स का मतलब दो, जय सिलेंडर उतना पिस्टन, क्लियर। तो डुप्लेक्स का मतलब दो सिलेंडर दो पिस्टन, ट्रिप्लेक्स का मतलब तीन सिलेंडर तीन पिस्टन, क्वाड्रप्लेक्स का मतलब होता है चार सिलेंडर और चार पिस्टन। तो क्या हो जाएगा इसमें, ये डबल एक्टिंग का मतलब समझते हो, डबल एक्टिंग, ठीक। तो कितना हो जाएगा, अच्छा बोलिए, बात क्लियर, क्लियर हुआ कि नहीं? सिंप्लेक्स, अगर यहां सिंप्लेक्स लिखा होता तो एक सिलेंडर, डुप्लेक्स मतलब दो सिलेंडर, ट्रिप्लेक्स का मतलब तीन, क्वाड्रप्लेक्स का मतलब चार। ये सब आपने डिप्लोमा में भी पढ़ा है, ठीक। आइए यहाँ पर इन्हें रेसिप्रोकेटिंग पंप, रेसिप्रोकेटिंग पंप में एयर वेसल क्यों यूज किया जा रहा है, बताओ जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ। रेसिप्रोकेटिंग पंप में एयर वेसल का इस्तेमाल क्यों किया जाता है, अभी आपको बताया।
बताओ, ये लिखा है ना, ये reduce in the acceleration head या reduction in, reduction in friction loss in suction pipe और डिलीवरी पाइप, ये भी कह सकते हैं, ठीक। यूनिफॉर्म फ्लो रेट को रखा बनाने के लिए, एक्सेलरेशन हेड को कम करने के लिए, सक्शन पाइप की लंबाई को बढ़ाने के लिए, पावर की सेविंग करने के लिए, क्योंकि एयर वेसल का यूज करके आप क्या करते हैं, पावर की सेविंग करते हैं, पावर की सेविंग करते हैं। सिंगल एक्टिंग रेसिप्रोकेटिंग पंप में आप कितना करते हैं, 84 और डबल, सॉरी कितना करते हैं, 39, और डबल एक्टिंग रेसिप्रोकेटिंग पंप में आप कितना करते हैं, 84.8 या एट्टी, 88.4, इसी के 80 से अबव ही आपको मिलेगी वैल्यू, जो लमसम इसी के आसपास आता है। तो in reciprocating pump air vessel are use power saving. तो सिंगल एक्टिंग में आप 39.2 और डबल एक्टिंग में 84 या 88.4 इसी के करीब होती है। तो ये पावर सेविंग भी होती है, यूनिफॉर्म फ्लो रेट बना रहता है, reduce the acceleration rate, clear, ये आप याद आइए। क्लासिफिकेशन ऑफ सेंट्रीफ्यूगल पंप। अब सेंट्रीफ्यूगल पंप का क्लासिफिकेशन देखो, क्लासिफिकेशन किसके किसके आधार पे। सेंट्रीफ्यूगल पंप कैसी पंप है, एक रोटोडायनेमिक पंप है। क्या है, रोटोडायनेमिक पंप है, रोटोडायनेमिक पंप। मैंने कहा था पंप दो प्रकार की होती है, एक रेसिप्रोकेटिंग पंप होती है, एक रोटोडायनेमिक पंप होती है। एक रेसिप्रोकेटिंग पंप, एक रोटोडायनेमिक। अब देखिए रेसिप्रोकेटिंग पंप में मैंने दो तरह की पंप बोला, सॉरी क्या गलती बोल दिया मैंने, बोला कि पंप दो तरह की होती है, एक पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट और एक रोटोडायनेमिक। क्या बोला, पंप की बात करें तो पंप आपके दो प्रकार के हैं, एक रोटोडायनेमिक हो गया, एक पॉजिटिव, पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप, ठीक, displacement pump. Positive displacement pump में आप रेसिप्रोकेटिंग पंप देखे और इधर आपने देखा रोटेटरी पंप देखा, ठीक, रोटेटरी पंप। अब रोटोडायनेमिक पंप में आपने देखा कि सेंट्रीफ्यूगल पंप देखा आपने और किसको देखा, और एक होता है आपका, अ, सेंट्रीफ्यूगल पंप, ओके, और ये हो गया सेंट्रीफ्यूगल पंप। और आप यहाँ पे लिख सकते हैं इसी रोटोडायनेमिक पंप को हम और क्या बोलते हैं, टर्बो पंप, टर्बो पंप भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, टर्बो पंप। चाहे आप कहो रोटोडायनेमिक पंप, चाहे आप कहो टर्बो। सेंट्रीफ्यूगल पंप में हमने क्या देखा, तीन तरह का देखा, एक बकेट देखा, बकेट देखा, एक पिस्टन देखा और एक प्लंजर देखा। क्या देखा था, प्लंजर, ओके ओके।
नहीं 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 सॉरी, ये तो इधर था यार, ये तो देखा ही नहीं था। हम्म, ये तो गड़बड़ कर दिया। सेंट्रीफ्यूगल पंप में कहाँ से आ जाएगा, अभी तो इधर देखा था। ओके, इसको देखा था। रेसिप्रोकेटिंग पंप में ये तीन देखा था, ये आपका बकेट देखा था और ये आपका पिस्टन देखा था और ये क्या देखा था, पिस्टन हो गया और ये क्या हुआ, प्लंजर, ये प्लंजर देखा। और इसमें आपने देखा था गियर पंप, क्या देखा था, गियर पंप ना, गियर पंप, गियर पंप देखा, वेन पंप देखा और स्क्रू पंप देखा। ठीक, तो हमारा कहने का मतलब जो पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप है वो आपने बकेट देखा, पिस्टन देखा, प्लंजर देखा, बकेट पिस्टन प्लंजर देखा ना भाई, यही तो चीजें मैंने देखा था। बोलिए, क्लियर, ये चीज आपने देखा। बोलिए, अब यहां पर आप देखें अगर सेंट्रीफ्यूगल पंप, हाँ एक सेकंड, और सेंट्रीफ्यूगल पंप अगर देखें तो हमारा एक सेंट्रीफ्यूगल पंप हो गया जिसको हम रेडियल फ्लो बोलेंगे। क्या बोलेंगे, रेडियल फ्लो। और अगला क्या हो जाएगा हमारा, मिक्स फ्लो। क्या होगा, मिक्स फ्लो। और फिर क्या होगा मेरा, एक्सियल फ्लो, एक्सियल फ्लो। या मिक्स फ्लो को हम सेमी, सेमी, अ, एक्सियल फ्लो भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सेमी एक्सियल फ्लो बोलते हैं। ठीक, अब देखिए, तो आपसे अगर पूछा जाए पंप कितने प्रकार की होती है, तो पंप याद रखना एक होती है रोटोडायनेमिक पंप, एक होती पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप, दो प्रकार की। ठीक, इसमें क्या होता है, रोटेटिंग पार्ट होता है जो क्या करता है, फ्लूइड को रोटेट करके एनर्जी देता है। इसमें क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट होता है किसका, बाउंड्री का, बाउंड्री का डिस्प्लेस करके वॉल्यूम को कम किया जाता है, प्रेशर को बढ़ाया जाता है, जिसके कारण एनर्जी बढ़ती है। ठीक, इसमें दो तरह की पंप होती है, एक होता है रेसिप्रोकेटिंग पंप, एक होता है रोटेटरी पंप। रोटेटरी पंप में आपका गियर है, वेन है, स्क्रू है। और रेसिप्रोकेटिंग में आपका बकेट है, पिस्टन है, प्लंजर है। क्लियर। रोटोडायनेमिक में आपका एक होगा एक्सियल पंप, एक होगा मिक्स फ्लो, एक होगा रेडियल। क्लियर, इतनी बात क्लियर हो गई। इसका मतलब जो सेंट्रीफ्यूगल पंप है एक रेडियल फ्लो वाली पंप, क्या है, एक रेडियल फ्लो वाली है। ठीक, एक्सियल पंप कौन सी है, जैसे हमारी प्रोपेलर पंप, प्रोपेलर पंप को हम क्या बोलते हैं, एक्सियल पंप बोलते हैं। और एक्सियल पंप का इस्तेमाल किया कहाँ किया जाता है, सिंचाई के कार्यों में किया जाता है, जैसे नहरों से सिंचाई करने के लिए एक्सियल पंप का, क्योंकि एक्सियल पंप बहुत कम हेड पे काम करती है और बहुत ज्यादा डिस्चार्ज देती है। इसमें कैसा फ्लो होता है, एक्सियल फ्लो होता है। तो एक्सियल पंप का यूज ज्यादातर सिंचाई के कार्यों में हम लोग करते हैं। क्लियर। मिक्स फ्लो में हमारा क्या होता है, ये आपका एक्सियल होता है और रेडियल निकलता है। एक्सियल और रेडियल का क्या होता है, मिक्स होता है। क्या होता है, एक्सियल प्लस रेडियल।
एक्सियल एंट्री होगी, रेडियल क्या होगा, ये निकलेगा, ठीक। और सेंट्रीफ्यूगल पंप में कैसा फ्लो होता है, रेडियल फ्लो होता है, ठीक, क्लियर। आपने देखा था कि ये देखिए सेंटर से आएगा लिक्विड आई के पास और ऐसे रेडियल क्या होगा, निकलेगा, ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा, क्लियर। तो अगर आपसे कहा जाए कि सेंट्रीफ्यूगल पंप में कैसा फ्लो होता है, तो रेडियल फ्लो होता है, ठीक, ओके। मिक्स फ्लो का क्या मतलब है, एक्सियल प्लस रेडियल होता है, एक्सियली एंट्री करेगा, रेडियली निकल जाएगा। और इसमें क्या है, सीधा रोटेशन एक्सिस के अलांग ही एंट्री करता है, रोटेशन एक्सिस के अलांग निकल जाता है। जो रोटे, रोटेशन एक्सिस होती है उसी के पैरेलल एंट्री होती है, उसी के पैरेलल क्या होता है, निकल जाता है। तो एक्सियल पंप हो गया। ज्यादातर मैंने कहा कि इसका एग्जाम्पल क्या है, propeller pump, centrifugal pump, radial flow, clear. कहां लिखा हुआ है, कहां उल्टा लिखा हुआ है, बताओ कौन सी इफिशियंसी गलत लिखा है एयर वेसल की। सबसे ज्यादा पावर सेविंग आपकी किसमें होगी, सबसे ज्यादा भैया इसमें होगी, डबल एक्टिंग में। मैं अच्छा एक सेकंड चेक कर लेता हूं भाई, मैं बता रहा हूं, इसको निकाल के मैं आपको बता रहा हूं, ऐसा नहीं है। अच्छा यहाँ पे, अच्छा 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 यहाँ पे कह रहे हो, हाँ वो सिंगल एक्टिंग, ठीक ठीक ठीक, वो यहाँ पे कह रहे हो, ओके, ठीक ठीक ठीक, पीछे तो बताया था, ठीक है, ओके, कोई दिक्कत नहीं, ठीक ठीक, ओके, ये बात क्लियर हो गई। तो अब एक बात, तो ये आपने देख लिया, यहाँ पे आना, यहाँ सेंट्रीफ्यूगल पंप की बात हो रही थी। अब सेंट्रीफ्यूगल पंप का क्लासिफिकेशन सुनिए, इतनी बात तो समझ गए। अब सवाल होता है कि जो हमारा सेंट्रीफ्यूगल पंप है, सुनिएगा, सेंट्रीफ्यूगल पंप, अब सेंट्रीफ्यूगल पंप का क्लासिफिकेशन हम कई तरीके से कर सकते हैं। कैसे कैसे भाई, हम केसिंग के आधार पे भी कर सकते हैं और इम्पेलर के आधार पे कर सकते हैं। किसके? केसिंग के आधार से कर सकते हैं, इम्पेलर के आधार पे कर सकते हैं। तो इसमें केसिंग के आधार पे करोगे तो आपको तीन तरह की केसिंग मिलेगी। एक तो आप बोलते हो वैल्यूट केसिंग, वैल्यूट केसिंग, एक होती वर्टेक्स केसिंग, क्या होती वर्टेक्स केसिंग, और एक होती आप कहते हैं टरबाइन केसिंग, क्या होती टरबाइन केसिंग, या इसी को हम डिफ्यूजर केसिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डिफ्यूजर केसिंग। आप जानते हो सबसे ज्यादा इफिशियंसी किसकी होती? टरबाइन केसिंग की होती, उससे कम किसकी होती? वर्टेक्स केसिंग की, उससे कम किसकी होती? वैल्यूट केसिंग। तो अगर आपसे पूछा जाए कि सेंट्रीफ्यूगल पंप में, सेंट्रीफ्यूगल पंप में जो केसिंग इस्तेमाल होती उसके आधार पे अगर बात करें, उसके आधार पे तो तीन तरह की पंप होती है। मतलब सेंट्रीफ्यूगल पंप कहीं भी देखोगे तो उसमें तीन तरह की केसिंग मिलेगी, या तो वैल्यूट केसिंग मिलेगी, या तो वर्टेक्स केसिंग मिलेगी, या तो टरबाइन केसिंग आपको मिलेगी। अभी थोड़ी देर में बताता हूं इसके बारे में।
थोड़ा सब्र रखना, ठीक है ना। अगर आपसे कहा जाए सबसे ज़्यादा इफिशियंसी किसकी होती है, तो आप कहेंगे इफिशियंसी का क्या मतलब, ये भी बताएंगे आपको। सबसे ज़्यादा टरबाइन केसिंग या डिफ्यूजर केसिंग की इफिशियंसी ज़्यादा होती, उससे कम वर्टेक्स की, सबसे कम वैल्यूट की। क्लियर। लेकिन याद रखना जो टरबाइन केसिंग है या डिफ्यूजर केसिंग है, इसका ज़्यादातर हम लोग इस्तेमाल कहाँ करते हैं, जैसे इंडस्ट्री के पर्पस से, क्योंकि बहुत ज़्यादा महंगी होती है, ठीक है ना। तो सबसे ज़्यादा महंगी होती है, लेकिन इसकी इफिशियंसी बहुत ज़्यादा होती है, ज़्यादातर इंडस्ट्री के कार्यों में इसको इस्तेमाल। अगली बात, अब आता है इम्पेलर के आधार पे। किसके आधार पे? इम्पेलर, इम्पेलर के आधार। तो देखो हमारे पास तीन तरह के इम्पेलर होते हैं। एक होता ओपन इम्पेलर, बताते हैं, इंतजार करो, ओपन इम्पेलर। एक होता है सेमी ओपन, क्या होता है? सेमी ओपन। और एक होता है क्लोज्ड इम्पेलर या इसको सराउंडेड इम्पेलर, इम्पेलर बोलते हैं। मतलब इम्पेलर के आधार पे बात करें तो हमारे पास तीन तरह के इम्पेलर आपको देखने को मिलेंगे, या तो ओपन इम्पेलर, या तो सेमी ओपन, या तो क्लोज। इसके अलावा हेड के आधार पे भी पंप हमारी होती है, मीडियम हेड वाली, हाई हेड वाली, लो हेड वाली। इसके अलावा स्पेसिफिक स्पीड के आधार पे भी पंप कह सकते हो, low specific speed, medium specific speed, high specific speed के आधार पे भी पंप का क्लासिफिकेशन किया जाता है। अब सवाल उठ रहा है कि इसमें क्या दिया है। Classification of centrifugal pump is normally on the basis of, किसके आधार पे करेंगे? अब बताइए किसके आधार पे? क्या जितना मैंने बताया आपको केसिंग के आधार पे, क्या कहीं केसिंग दिया है? इम्पेलर के आधार पे क्या दिया है? क्या स्पेसिफिक स्पीड के आधार पे दिया है? नहीं दिया है। क्या हेड के आधार पे दिया है? नहीं दिया है। क्या दिया है इसमें? इसमें दिया है टाइप ऑफ केसिंग। और ज्यादातर जब आप पंप लेने जाएंगे तो पंप लेने से पहले आप यही सोचेंगे कौन वाली केसिंग वाला लें, वैल्यूट वाली, वैल्यूट वाली सस्ती मिलती है, लेकिन इसमें लासेज ज़्यादा होती है। इसमें क्या होते हैं? लासेज ज़्यादा होती है, एडीज का फॉर्मेशन ज़्यादा होता है इसलिए, और लेकिन ये सस्ती होती है। तो ज़्यादातर आप देखेंगे कोई भी पंप अगर कहीं खुली आपको मिलेगी तो आप देखेंगे केसिंग होगी। केसिंग क्या है? केसिंग वह पार्ट है मेरे दोस्त, केसिंग वह पार्ट है, याद रखना, जिसमें एक रोटेटिंग पार्ट क्या करता है, रोटेट होता है, इसी को हम लोग इम्पेलर बोलते हैं, ठीक। ये इम्पेलर है और इसके चारों तरफ जो आवरण ऐसे होता है, स्पाइरल टाइप का जो आवरण आपको देखने को मिलता है, ये यही केसिंग है। अगर सिंपल ऐसे है तो इसको हम बोलते हैं वैल्यूट केसिंग। इसमें एडीज का बहुत ज़्यादा फॉर्मेशन होता है, जब लिक्विड इसमें निकलता है तो एनर्जी का लॉसेज बहुत ज़्यादा होता है। एक दूसरा है मेरा, दूसरा समझिएगा, दूसरा जो इस टाइप का है, इस टाइप का, और इसके चारों तरफ एक चैम्बर होता है, इसी को वर्टेक्स चैम्बर बोलते हैं, और इसी के चारों तरफ हमको एक इस टाइप की फिर केसिंग आपको देखने को मिलती है, ठीक। तो यहाँ पर वर्टेक्स बना है, एक चैम्बर है। ये चैम्बर क्यों बना है अभी बताता हूँ।
इसके बाद एक आपको एक अगली केसिंग ऐसे आपको देख लो, ये तो आपका इम्पलर हो गया। इम्पलर के आगे आपको डिफ्यूजर दिखेगा। क्या? डिफ्यूजर। ये किस तरीके से होता है, यहाँ पे डिफ्यूजर ब्लेड लगे होते हैं, डिफ्यूजर जैसे आप फ्रांसिस टरबाइन में देखे होंगे ऐसे। और उसके बाद क्या है, आपकी केसिंग होगी। क्या होगी? केसिंग होगी। ये देखिए, ये आप। तो कहने का मतलब है कि डिफ्यूजर कहने का क्या मतलब, ये जो आपको वेंस मैंने दिखाया है, ये जो यहाँ पर मैंने वेंस आपको दिखाए हैं, ये जो वेंस यहाँ पर दिखाए गए हैं, ये जो यहाँ पर वेंस दिखाए गए हैं, ये स्टेशनरी वेन है। ये स्टेशनरी मतलब ये रुका हुआ है, ये रोटेट नहीं होगा, रोटेट सिर्फ अंदर वाला हो रहा है। अब इसको ऐसे क्यों बनाया गया? ताकि जब लिक्विड आगे जाए तो एरिया लगातार बढ़ रही है, एरिया बढ़ेगी तो वेलोसिटी घटेगी। इसका मतलब वेलोसिटी किसमें चेंज हो जाएगा? प्रेशर एनर्जी में चेंज होगा, क्योंकि इसने रोटेट करके, इसने रोटेट किया तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ी। अब काइनेटिक एनर्जी जब आगे बढ़ेगी तो आप देख रहे हो किस रास्ते से गुजर रही है। ये रास्ता देखिए, पहले तो रास्ता ऐसे है, एरिया बढ़ता जा रहा है, काइनेटिक एनर्जी प्रेशर एनर्जी में बदली, फिर आपने क्या किया, एरिया बढ़ा दिया, फिर काइनेटिक एनर्जी प्रेशर में उन्हें, फिर उसके बाद क्या हुआ, फिर आप देखिए एरिया बढ़ता जा रहा है। इसका मतलब जब यहां लिक्विड पहुंचेगा तो काफी ज्यादा प्रेशर डेवलप होगा। क्लियर? ओके। इसमें क्या है कि इसमें जब लिक्विड निकलता है यहां से, तो यहां जब ये नचाता है, नचा के जब बाहर फेंकता है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वजह से जब बाहर लिक्विड जाता है तो जैसे जैसे आगे जाता है काइनेटिक एनर्जी प्रेशर एनर्जी में चेंज होती है। लेकिन यहां जब पहुंचता है तो लिक्विड, अब बताइए, ऐसे बाहर निकलता है, बाहर निकलता है तो इसमें फ्री वर्टेक्स फ्लो देखने को मिलता है। और फ्री वर्टेक्स फ्लो में आप जानते हो V equal to C upon R. इसका मतलब है कि जैसे जैसे इधर जाएगा रेडियस बढ़ेगी, रेडियस बढ़ेगी तो वेलोसिटी घटेगी। इसका मतलब काइनेटिक एनर्जी किसमें चेंज होगा? प्रेशर एनर्जी में चेंज होगा। तो वर्टेक्स चैम्बर क्या करता है? काइनेटिक एनर्जी को प्रेशर एनर्जी में चेंज करता है, क्योंकि यहां पर फ्री वर्टेक्स फ्लो होता है। उसके बाद लिक्विड जब इसमें आता है तो एरिया लगातार बढ़ती जाती है। एरिया जब लगातार बढ़ती जाती है मेरे दोस्त, तो क्या होता है? प्रेशर बढ़ता जाता है। तो साहब इसमें और इसमें क्या अंतर है? इसमें अंतर यह है कि भैया यहां से जब लिक्विड आगे बढ़ रहा था तो काइनेटिक एनर्जी प्रेशर एनर्जी में चेंज हुई, क्लियर। और फिर आगे यहां फ्री वर्टेक्स फ्लो है, होगा, साथ साथ यहां पर एरिया भी क्या हो रही, बढ़ रही, तो एरिया भी बढ़ रही। इसका मतलब यहां दोनों चीज आप देख नहीं पा रहे, एक फ्री वर्टेक्स फ्लो के कारण वेलोसिटी कम हो रही, प्रेशर बढ़ रहा है, दूसरी चीज एरिया भी आपने बढ़ा दिया है। इसलिए हम ये कहते हैं कि ये केसिंग ज्यादा इफिशियंट है, मतलब ये काइनेटिक एनर्जी का ज्यादा से ज्यादा भाग किसमें बदल दे रही, प्रेशर एनर्जी में। कहा जाता है कि ये लगभग 75% काइनेटिक एनर्जी को प्रेशर एनर्जी में बदल देता है।
क्लियर? और ये उससे कम, इसमें क्या है कि जो कुछ बदल पाया यहाँ पे बदला, उसके बाद क्या हुआ, लिक्विड इसमें आता है। यहाँ पर छोटी छोटी एडीज बनती जिसके कारण लॉसेस काफी ज्यादा होते हैं, तो इसकी इफिशियंसी काफी कम होती है। बात क्लियर? पहले बताओ ये बात समझ में आई कि नहीं? ये बात समझ में आया कि नहीं? बोलिए बोलिए बोलिए, ये बात समझ में आया कि नहीं? बोलिए जल्दी से बताइए, ये बात समझ में आया? आपने पढ़ा होगा। तो अगर क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाए कि कौन सी पंप ज्यादा इफिशियंट है, कौन सी पंप ज्यादा इफिशियंट है, तो क्या बोलोगे? डिफ्यूजर केसिंग। क्योंकि ये कैसा लग रहा है, जैसे आपने पढ़ा होगा टरबाइन में पढ़ा होगा, रिएक्शन टरबाइन में पढ़ा होगा कि ये क्या होता था, रनर, और ये क्या होता था, स्टेशनरी वेंस होती थी। क्या होती थी? स्टेशनरी वेन. वैसे ही तो है, या गाइड वेंस आप कहते थे, उसी का उल्टा है। इसीलिए कहा जाता है कि सेंट्रीफ्यूगल पंप जो रिएक्शन टरबाइन है, जो फ्रांसिस टरबाइन है, उसी का उल्टा होता है, सीधी सी बात। तो देखिए, तो सबसे ज्यादा इफिशियंसी आप कहोगे डिफ्यूजर केसिंग या टरबाइन केसिंग से, उससे कम किसकी होती है आपकी वर्टेक्स केसिंग की, उससे कम आपकी वैल्यूट केसिंग, ये बहुत सस्ती होती है, ठीक है ना। अच्छा आगे देखते हैं। अगली बात है कि जो मेरा इम्पलर है, इम्पलर एक ऐसे होता है, इस इम्पलर का मतलब क्या है, इसे ओपन इम्पलर बोला जाता है। ओपन इम्पलर में इसी तरीके से चीजें होती है। तो ये ज्यादातर जो ऐसे वाटर को सक करता है, ऐसे लिक्विड को पंपिंग करता है या रोटेट करता है जिसमें सॉलिड के पार्टिकल ज्यादा हो, जैसे रेता, बालू, इनकी मात्रा ज्यादा हो, सॉलिड पार्टिकल ज्यादा हो, उनके लिए सुटेबल है, ठीक। लेकिन जैसे मोलासेज हैं, सीरा है, शुगर केन, पेपर पल्प, उनके लिए सेमी ओपन लगते हैं। मतलब आप कह सकते हैं one sided, one sided, one sided आपको क्या मिलेगा, एक प्लेट मिलेगी। वन साइडेड क्या रहेगा, एक प्लेट रहेगी। वन साइड, वन साइड, जैसे ब्लेड है, ये आपके क्या है, ब्लेड है, तो एक साइड क्या लगी रहेगी, प्लेट लगी रहेगी, ठीक। वन साइड ओपन रहेगा आपको। अच्छा, दोनों साइड अगर लग जाए, जैसे आपको फोटो बना के मैं दिखाता हूं, ये देखिए, आपको इस तरीके से दिखाने का प्रयास कर रहा हूं। ये, ये वेन, मतलब आपने क्या किया है, दोनों साइड, जैसे वेन्स हैं, ये वेन्स हैं, इस साइड भी प्लेट लगा दिया, इस साइड भी प्लेट, मतलब इस साइड भी एक प्लेट लगी है सर्कुलर, इस साइड, तो इसको बोलते हैं क्लोज। और क्लोज इम्पलर का इस्तेमाल जैसे प्योर वाटर है, बहुत लेस विस्कस लिक्विड है, उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। क्लियर? तो आप ध्यान रखना। ओके भाई, ठीक है, आइए। तो आई होप कि इसके बारे में आपको बहुत सारी, तो याद रखना पंप दो तरह की होती है, एक टर्बो पंप जिसको रोटेट रोटोडायनेमिक पंप बोलते हैं, एक पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप बोलते हैं। पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप एक रेसिप्रोकेटिंग होता है, एक रोटेटरी पंप होता है। रेसिप्रोकेटिंग पंप बकेट टाइप का होता है, पिस्टन टाइप का होता है, प्लंजर टाइप का होता है। जबकि मेरे दोस्त याद रखना, जो रोटेटरी पंप होता है, गियर पंप होता है, वेन पंप होता है, स्क्रू पंप होता है।
जबकि रोटोडायनेमिक पंप हमारा रेडियल फ्लो के आधार पर सेंट्रीफ्यूगल पंप है। रोटोडायनेमिक पंप हमारा मिक्स फ्लो वाली भी होती है, जिसमें जिसे सेमी एक्सियल भी बोलते हैं, इसमें एक्सियल प्लस रेडियल फ्लो होता है। और एक्सियल पंप आप देख रहे हैं जो कि क्या है आपका, जो प्रोपेलर पंप है, ठीक। सेंट्रीफ्यूगल पंप हमारी केसिंग के आधार पर वैल्यूट केसिंग होती है, वर्टेक्स केसिंग होती है, टरबाइन केसिंग, टरबाइन केसिंग या हम डिफ्यूजर केसिंग भी बोलते हैं। इम्पेलर के आधार पर बात करें तो open impeller, semi open impeller और क्लोज इम्पेलर या श्राउडेड। ओपन इम्पेलर में कोई भी प्लेट नहीं लगी होती है, सिर्फ ब्लेड होते हैं। जबकि सेमी ओपन में वन साइड क्या होता है, एक तरफ सपोर्ट के लिए आप कह सकते हैं कि प्लेट लगी होती है। क्लोज इम्पेलर में क्या होता है, दोनों साइड क्या लगी होती है, प्लेट लगी होती है। क्लियर, इतनी बात समझ में आ गई। तो मैं ये सारी चीज़ें आपको बताता, बस सुनते रहिए, बहुत सारी चीज़ें याद हो जाएंगी, आप परेशान ना होइए, बहुत सारी चीज़ें याद हो जाएंगी, आप बस मेरे साथ रहिए, बहुत सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। भाई नहीं टाइम नहीं दोगे तो कैसे ख़त्म होगा, सवाल ये है ना, टाइम तो लगेगा ही, और कम से कम इतनी तो चीज़ें आप समझ लो। चलिए, ये double acting reciprocating pump having piston area, आपको डबल एक्टिंग है, डबल एक्टिंग का मतलब क्या हो गया, आप कह सकते हो क्यू थ्योरेटिकल जो होगा two A L N upon sixty, ये डायरेक्ट आपको याद रहेगा, ठीक है। अच्छा, एरिया दिया गया, ये आपको दिया गया zero point one metre square, has a stroke length L आपको दिया है 0.3 इतना मीटर दिया गया, ठीक। आइए, पंप इज डिस्चार्ज इतना आपको डिस्चार्ज दिया पर सेकंड, पर मिनट, पर मिनट आपको दे रहा है। अच्छा, पंप कितना डिस्चार्ज दे रहा है आपको दे रहा है, पंप कितना डिस्चार्ज दे रहा है आपको बता रहा है, मतलब एक्चुअल डिस्चार्ज जो आपको बता रहे हैं, एक्चुअल डिस्चार्ज आपको दे रहे हैं 2.4 metre cube, metre cube per minute. अच्छा, पर मिनट आपको कह रहे हैं। रोटेशन स्पीड आपको दिया गया है एन, एन इक्वल टू आपको दिया गया है मेरे दोस्त 45 आरपीएम, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। हाइट आपको दी गई, थ्रो हाइट, हाइट दिया गया, हाइट मतलब, हाइट का मतलब ये हुआ कि यहां से संप से कहां तक, डिलीवरी तक, ये, ये हाइट आपको दी गई है। हाइट कितनी, 10 मीटर है, ठीक है, ये 10 मीटर। तो आपसे ये कह रहा है कि the slip of pump, pump की स्लिप बताना है, बड़ा आसान है यार, यहां से थ्योरेटिकल निकाल लेना, थ्योरेटिकल आएगा क्या, मीटर क्यूब पर सेकंड आ जाएगा। एरिया दिया गया, एल दिया गया है, आप रख देना, एल आप रख दीजिएगा। अब ये आएगा मीटर क्यूब पर सेकंड में, और ये आपको मिनट में दिया, 60 से भाग दे देना, तो 2.4 डिवाइडेड बाई 60, ठीक, इतना मीटर क्यूब पर क्या आ जाएगा, पर सेकंड आ जाएगा कि नहीं। अब क्या करना, थ्योरेटिकल में से एक्चुअल घटा देना, आपको स्लिप मिल जाएगा। क्लियर, थ्योरेटिकल में आप क्या करना है, आपको एक्चुअल घटा देना, आपको स्लिप आ जाएगी, स्लिप आ जाएगी। क्लियर, आप देखिए जब स्लिप आपको, इसका मतलब स्लिप आपको मिल गया, मतलब इतना डिस्चार्ज किया। अब सुनिए, स्लिप का मतलब है कि उतना डिस्चार्ज आपका लॉस हो गया, उतना डिस्चार्ज जा ही नहीं पाया। अदरवाइज वो भी डिस्चार्ज यहां से क्या होता है, यहां तक पहुंच जाता, वो भी डिस्चार्ज यहां से कहां पहुंच जाता है, यहां पहुंच जाता दस मीटर ऊंचाई तक। वो डिस्चार्ज नहीं जा पाया, मतलब उसके लिए जो आपने एनर्जी खर्च किया था वो एनर्जी क्या हो गई, बर्बाद हो गई। तो कितनी एनर्जी बर्बाद हुई, M G H, M G H use कर सकते हो। तो क्यों क्या इसमें से इसको घटाओगे तो लीकेज डिस्चार्ज आ जाएगा, मतलब स्लिप वाला डिस्चार्ज। तो क्या लिखोगे, क्यू स्लिप, जो स्लिप हुआ उसमें गामा से क्या करना, गुणा कर देना, तो क्या आ जाएगा डब्ल्यू एम जी एच, और यहां पर क्या करना, एच से गुणा कर देना, तो क्या मिल जाएगी आपको पावर। देखो इसको पावर क्यों आएगा, देखो आप चेक करो, इसकी यूनिट क्या होगी, न्यूटन पर मीटर क्यूब, इसकी यूनिट क्या होगी, मीटर क्यूब, हेड की यूनिट क्या होती, मीटर। अब देखो मीटर क्यूब पर सेकंड, देखो गामा की यूनिट क्या होगी, यूनिट वेट है न्यूटन पर मीटर क्यूब, क्यू की यूनिट क्या होगी, मीटर क्यूब पर सेकंड, हेड की यूनिट क्या होगी, मीटर, जो ऊंचाई है दैट इज हेड आप कह सकते हो। अब देखो यहां से डियर ये कैंसिल हो गया, न्यूटन मीटर क्या होगा, जूल, जूल पर सेकंड, और यही क्या है, पावर। इसका मतलब क्या करना, वाटर का जो यूनिट वेट होता है, वाटर का यूनिट वेट क्या है, नौ हजार आठ सौ दस न्यूटन पर मीटर क्यूब, ये वैल्यू यहां रख देना, जितना डिस्चार्ज लॉस हुआ है वो यहां रख देना, एच आपको बारह रख देना, आपको पता चल जाएगा। The slip of pump and the power required to drive the pump will be nearly, कितना होगा आप पता कर सकते हो। अच्छा ये नहीं दिया, वैसे दिया है, ठीक, तो अच्छा ओके, नहीं नहीं नहीं, अच्छा वो लॉस नहीं पूछ रहा, लॉस नहीं पूछ रहा, नो नो नो, लॉस नहीं पूछ रहा, लॉस नहीं पूछ रहा, सॉरी सॉरी सॉरी, लॉस नहीं पूछ रहा। अगर लॉस नहीं पूछ रहा तब तो आसान है ना भाई। पंप के लिए क्या लिखेंगे यहाँ, क्यू थ्री, बस हो जाए भाई। इसी के लिए तो आपने बनाया है ना, इसी के लिए तो आपने मशीन को डिजाइन किया होगा, रेसिप्रोकेटिंग पंप को इसी के लिए तो आपने डिजाइन किया होगा ना, इतने डिस्चार्ज के लिए। वो अलग बात है इतना स्लिप हो जा रही है, तो कितना पावर की रिक्वायर्ड होगी, gamma Q theoretical into H, यही हो गया, आप रख देंगे, आंसर आ जाएगा। आंसर आ जाएगा कि नहीं बोलो भाई। यहाँ लास्ट की बात नहीं कर रहे हैं, तो आंसर जो आएगा डियर वो मैं आपको बता देता हूँ, आंसर मेरे पास होगा, मैं आपको बताता हूँ, सी आंसर हो जाएगा। क्या आ जाएगा, सी। ये आंसर आप चेक कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे लिखा है सर्ज टैंक क्या है, देखिए सर्ज टैंक, सर्ज टैंक क्या होता है, सर्ज टैंक, सर्ज टैंक का काम क्या है, देखो यार सर्ज टैंक क्या काम क्या है, चलो देखो यहाँ देखिए सर्ज टैंक क्या है, आप गुणा भाग कर लेना, ठीक है ना, मैंने आपको बता दिया सर्ज टैंक क्या है, ठीक है ना। आइए सर्ज टैंक का क्या काम क्या है, देखो एक्चुअली में क्या होता है कि ये जो पाइप है, ये मान लो डैम है, ठीक, इधर क्या है, लिक्विड है, इधर लिक्विड है, इधर लिक्विड, ये देखिए, ओके। अब देखिए होता क्या है कि यहाँ पर आपकी टरबाइन होगी, क्या होगी, टरबाइन होगी, ठीक, कोई टरबाइन है, मान लो पेल्टन टरबाइन है। अब आप जानते हो कि यहाँ पर एक नोजल लगा होगा, नोजल है, ये नोजल है, और इसमें एक स्पीयर लगा होगा। क्या लगा होगा, स्पीयर। स्पीयर का काम क्या है, स्पीयर का काम है फ्लो रेट को कंट्रोल करना। और स्पीयर किससे कनेक्ट होता है, गवर्नर से कनेक्ट होता है। ये गवर्निंग मैकेनिज्म काम करती है, जो क्या करती है, जब देखती है कि टरबाइन पर लोड बढ़ रहा है या घट रहा है, तो उसकी जो स्पीड को मेंटेन रखने के लिए उसकी स्पीड एक निश्चित मेंटेन रहे, क्योंकि अगर स्पीड चेंज हुई तो पक्की बात जो, क्योंकि ये टरबाइन शाफ्ट के जरिए जनरेटर से कनेक्ट है और जिसके कारण रोटर की स्पीड क्या हो जाएगी, कम ज़्यादा हो जाएगी, तो जो करंट प्रोड्यूस होगी उसकी फ्रिक्वेंसी चेंज हो जाएगी। इसलिए हम चाहते हैं कि ये जो डिजाइन स्पीड है उसी पे क्या करे, रोटेट करे, उसका जो रोटेशनल स्पीड हो क्या हो, फिक्स हो, ये हम चाहते हैं। इसलिए याद रखना इसकी स्पीड कांस्टेंट बनी रहे, तो जब लोड बढ़ता है तो स्पीड कम होने लगती है, जब स्पीड कम होने लगती है तो हम लोग क्या करते हैं पता है, स्पीयर को पीछे करते हैं, जिसके कारण ज़्यादा एनर्जी जाती है। फिर जब ज़्यादा एनर्जी जाती है HYDRAULIC एनर्जी, तो फिर अपनी स्पीड को मेंटेन कर लेता है। और जब लोड घटता है तो स्पीड बढ़ जाती है, और जब स्पीड इसकी बढ़ती है तो स्पीयर आगे जाता है। स्पीयर कहाँ लगा होता है, नोजल के अंदर, यहाँ पर स्पीयर होता है, ये आगे जाता है तो फ्लो रेट कम हो जाता है, एनर्जी कम जाती है, HYDRAULIC एनर्जी, स्पीड कम हो जाती है। इसका मतलब स्पीड जो डिजाइन स्पीड है उस पर चलता रहे। लेकिन आप सो जानते हो कि क्या है कि जो टरबाइन है, जो हाइड्रो पावर प्लांट है, उस पर हमेशा लोड कम ज़्यादा होता रहता है, जिसके कारण इसकी स्पीड वेरी कर सकती है। इसलिए स्पीड ना वेरी करे, यहाँ पर एक स्पीयर लगा दिया गया है जो नोजल के अंदर है, ये आगे पीछे होता रहता है, रेसिप्रोकेट मोशन करता रहता है, जो फ्लो रेट को कंट्रोल करता रहता है। और स्पीयर का कनेक्शन गवर्नर से होता है, और गवर्नर जो है, जो शाफ्ट है, शाफ्ट की रोटेशन स्पीड को रीड करता रहता है, और उसी के अनुसार इस, क्या करता है कि आपका जो स्पीयर है उसको आगे पीछे करता है। मतलब एक गवर्निंग मैकेनिज्म होती है, गवर्नर लगा होता है, जो, जो शाफ्ट है, जो शाफ्ट इससे कनेक्ट है, टरबाइन के रोटर से, उसको, उसकी स्पीड को रीड करता रहता है, देखता रहता है। स्पीड कम ज़्यादा हो रही है तो क्या करता है, स्पीयर को आगे पीछे करता रहता है। क्लियर? अब देखो जब आगे पीछे होगा तो उससे होगा क्या, चूंकि यहां से जो लिक्विड जा रहा है, कहां से, रिजर्वायर से जो लिक्विड जा रहा है, उसके पास काफी ज्यादा काइनेटिक एनर्जी है, काफी ज्यादा काइनेटिक एनर्जी है, जिसके कारण जब आगे पीछे होता है तो यहां पर क्या होता है, जो काइनेटिक एनर्जी वो प्रेशर एनर्जी में बदलती है, जिसके कारण जब प्रेशर एनर्जी में बदलता है, यहाँ प्रेशर की वैल्यू जब बढ़ती है तो ये जो हमारी पाइप है, ये जो पाइप यहाँ प्रेशर बढ़ता है तो पाइप क्या होती है, फूलती है, मतलब पाइप का एक्सपेंशन होता है, जिसके कारण यहाँ पर प्रेशर डेवलप, तो इसमें वेव ट्रेवल करती, क्या ट्रेवल करेगी, वेव ट्रेवल करेगी, जिसके कारण वाटर हैमरिंग एक्शन होने के चांसेज हैं। इसलिए हम लोग यहाँ पर क्या करते, एक सर्ज टैंक, एक टंकी लगा देते, क्या लगा देते, एक टंकी बना देते कि जैसे प्रेशर बढ़ता है तो पानी इसी टंकी में क्या होता, आ जाता है, और जब प्रेशर घटता है तो फिर पानी इधर चला जाता है। तो कहने का मतलब सर्ज टैंक वाटर हैमर के एक्शन को क्या करता है, बचाता है। वाटर हैमर से बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं, जो पाइप है जिसका नाम पेनिस्टॉक है, इसी में हम क्या करते हैं, सर्ज टैंक लगा देते हैं। सर्ज टैंक का काम क्या है, वाटर हैमर की क्रिया को बचाना। प्रेशर वेव किस वेलोसिटी से चलती है, प्रेशर वेव हमेशा साउंड की वेलोसिटी से चलती है। उस माध्यम में साउंड वेलोसिटी जिस उस माध्यम में, उस मीडियम में साउंड जिस वेलोसिटी से चलेगा उसी मीडियम से प्रेशर वेव भी चलती है। वाटर हैमर किस बात पे डिपेंड करता है, वाटर हैमर इस बात पे डिपेंड करता है कि आखिर में पाइप में जो जाने वाला द्रव है उसकी वेलोसिटी क्या है, पाइप की लेंथ क्या है, टाइम आप जो वाल्व है, वाल्व को जो आगे पीछे कर रहे हो, जो हमारा स्पीयर है उसको आगे पीछे करना, जल्दी कर रहे हो धीरे धीरे कर रहे हो, उस पर भी टाइम लेता है। वाल्व को कितना तेजी से कम तेजी या धीमे उससे कर रहे हो उस पर भी डिपेंड करता है। That mean you can the time period आप कह सकते हैं, आगे पीछे करने का जो टाइम पीरियड। साथ साथ ई पे डिपेंड करता है, जो हमारा पाइप का मटेरियल है उसका मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी क्या है। यही नहीं, जो लिक्विड है, जो वाटर है, उसके बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी पे भी डिपेंड करता है वाटर हैमर। क्लियर? इतनी बात क्लियर हो गया? बोलो भाई। तो सवाल यहां था कि सर्ज टैंक क्या है? सर्ज टैंक एक प्रकार का गार्ड है, एक प्रकार का सेफ्टी गार्ड है। क्या है? सेफ्टी गार्ड है, जो सेफ्टी प्रोवाइड करता है। क्या प्रोवाइड करता है? सेफ्टी प्रोवाइड करता है, वाटर हैमर से बचाता है। जैसे घरों में क्या होते हैं या किसी कंपनी में एक गार्ड होता है, गार्ड क्या करता है, एक सेफ्टी प्रोविजन के पर्पज से लगाया जाता है। ऐसे सर्ज टैंक क्या है, वाटर हैमर की क्रिया से बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एक सर्ज टैंक लगा देते हैं, तो to guard the against the water. Clear?
यहाँ पे which one is not centrifugal pump, centrifugal pump कौन नहीं है आप बताओ। रेसिप्रोकेटिंग पंप जो है मेरी, ये एक पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप है। क्या है? Positive displacement pump, displacement pump, pump है। और रेसिप्रोकेटिंग पंप तीन तरह की होती है। क्या? तीन तरह की, प्लंजर, बकेट और पिस्टन। ठीक भैया, ओके, ये बात क्लियर हो गई। अच्छा, ये है, ये, ये तो है ही है। वैल्यूट पंप, वैल्यूट पंप जानते हो कैसी है? Centrifugal pump. डिफ्यूजर, ये भी तो पंप है, ये भी तो पंप है। डिफ्यूजर और टरबाइन, टरबाइन टाइप की भी क्या होती है? एक पंप होती है। तो देखो which is not a turbine casing नहीं बोला, टरबाइन केसिंग, टरबाइन केसिंग या डिफ्यूजर केसिंग एक ही है। कह रहा है कौन सेंट्रीफ्यूगल पंप नहीं है, जो रेसिप्रोकेटिंग पंप है वो एक सेंट्रीफ्यूगल पंप नहीं है। टरबाइन केसिंग का है या डिफ्यूजर केसिंग का है या आप क्या कह दें या वैल्यूट केसिंग का है, चाहे वैल्यूट केसिंग का है चाहे डिफ्यूजर। वैल्यूट केसिंग जानते हो, वर्टेक्स केसिंग की वजह, और डिफ्यूजर केसिंग को ही हम टरबाइन केसिंग कहते हैं। मतलब सेंट्रीफ्यूगल पंप में तीन तरह की केसिंग हो सकती है, वैल्यूट केसिंग या वर्टेक्स केसिंग या आप कह सकते हो डिफ्यूजर केसिंग, और डिफ्यूजर केसिंग का ही नाम क्या है? टरबाइन केसिंग है। तो सेंट्रीफ्यूगल पंप बोला जाए तो कहा जाता है volute casing centrifugal pump, vortex casing centrifugal pump, diffuser casing centrifugal pump या turbine casing diffuser, turbine casing centrifugal pump. लेकिन ये क्या है? रेसिप्रोकेटिंग। समझ गए ना? बहुत ध्यान समझना। देख लो, यही तुम लोगों का जोश है, यही तुम लोगों का जोश है। आए थे, देख रहे थे कितने बच्चे, बाकी गायब हो गए। सोचिए, इस समाज में यही सबसे बड़ी समस्या है। आखिर में देश का विकास क्यों नहीं हो रहा, आपका विकास क्यों नहीं हो रहा है? आप सोचिए, आप अपने काम के प्रति ईमानदार नहीं, इससे साफ साफ जाहिर। मैं दावे के साथ कहता हूं, आज का टीचर बहुत ज्यादा मेहनत कर रहा है। पहले इतनी ज्यादा सुविधाएं नहीं थी। पहले बच्चा किताब जो होती थी, जो टेक्स्ट बुक होती थी डिप्लोमा की, वही लाइन बाई लाइन पढ़ता था। ना कोचिंगें थी, जो टीचर कॉलेज में पढ़ा देते थे वही उनके गुरु होते थे। उसके बाद बच्चा खुद मेहनत करता था। क्या पहले के इंजीनियर इंजीनियर नहीं होते थे? नहीं होते थे, और उनके पास नॉलेज होता था, उनके पा-, पास मेहनत करने की क्षमता होती थी। रियल में वो बहुत मेहनती होते थे, बहुत मेहनत करते थे, उनके अंदर एक जुनून होता था और वो अपनी इंजीनियरिंग की वैल्यू को समझते थे।
विश्वेश्वरैया राय को देखिए, क्या वो इंजीनियर नहीं थे? वो एक डिप्लोमा होल्डर थे। आप सोचिए, लेकिन वो लोग बहुत मेहनती थे, जुनून था, सीखने की ललक थी, चीजों जो चीजें थी उतना अवेलेबल नहीं थी, सुख सुविधाएँ नहीं थी। लेकिन आज उतना टीचर पहले का मेहनत नहीं करता था, करता था लेकिन उतना बच्चे से ज्यादा मेहनत करवाता था। आज जस्ट उल्टा हो गया है, आज टीचर मेहनत कर रहा है, बच्चा आराम से एंजॉय कर रहा है। मतलब आप सोचिए कितना अजीब सी बात है। ये टीचर जो आपको दो दिन पहले से बता रहा है कि बहुत जल्दी मैं क्लास लूंगा, छः सात घंटे पाँच छः घंटे क्लास लेंगे, एक टीचर आपसे कह रहा है बात कई दिन से, और वो लेगा क्लास, ये भी पता है, इत्मीनान से लेगा, लंबी क्लास लेगा, ये बता रहा है दो तीन दिन से। और जब टाइम आया तो देख रहा हूं पहले आए लोग, सोचे कोई इंजेक्शन है अभी तुरंत से लगाएंगे, मशीन मेरे को तैयार हो जाए। और उसके बाद उसको लगा कि जिंदगी में सुकून भी तो कोई चीज है, सोना भी तो चाहिए, वो सो गया। आह, आप सोचिए, वो सो गया। इसीलिए कहा जाता है सफलता फूलों की सेज नहीं। इसीलिए तो मैं कह रहा हूं कि इलाहाबाद में हमारे यहाँ हर साल लगभग चार पाँच हजार बच्चे आते हैं, और सिलेक्ट कितने होते हैं, सेलेक्ट कितना होते हैं फिर बता दे रहा हूं। इस साल सिविल से, सिविल से SSC JE में हमारी कोचिंग से मैं बात कर रहा हूं, लगभग मैं जो थे बच्चे सब मिला के समझ लीजिए डियर दिए होंगे एग्जाम, मुश्किल से सिलेक्ट हुए हैं लगभग तीस पैंतीस बच्चे सेलेक्ट हुए हैं सिविल से। ये वे थे जो हमारे यहाँ क्लास के टच में थे, और बाकी एक दो साल पहले हमारे यहाँ कोचिंग करके जा चुके थे। वो कहीं किसी क-, कंपनी में जॉब कर रहे थे या किसी दूसरे डिपार्टमेंट में जॉब कर रहे थे और वो तैयारी कर रहे थे, तो उनकी संख्या लगभग बीस पच्चीस थी, तीस उस संख्या उनकी थी। तो टोटल पैंसठ सिलेक्शन हमने छापा, क्योंकि उनको उन्होंने पढ़ लिया था मेरे से एक बार। इलाहाबाद में लगभग दस से बारह हजार बच्चा तैयारी कर रहा है। सेलेक्ट कितने होते हैं ये, और जितना सिलेक्शन होता है सब मेरे यहाँ से। दस बारह हजार बच्चा है, आठ दस हजार बच्चा इलाहाबाद में है, जेई की तैयारी कर रहा है, लेकिन सिलेक्शन अगर ओवरऑल देखें तो सौ भी नहीं होता है। सौ सिलेक्शन मुश्किल हो जाते हैं, सत्तर पचहत्तर पे बुक हो जाता है पूरा, इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल सिविल बस।
क्यों? टीचर तो बहुत मेहनत कर रहा है यार, नोट्स बना के दे रहा है, पढ़ा रहा है, टेस्ट पेपर बना रहा है, क्लासेज चलवा रहा है, सब कुछ, बच्चा ही नहीं पढ़ रहा है। बच्चा लाइब्रेरी में मस्ती कर रहा है, बच्चा यहाँ पे घूम रहा है। ये सच है, ये है, ये रियलिटी है, इसलिए सिलेक्शन नहीं होता। मतलब शर्म आनी चाहिए। मैंने आपको बोला कि भाई आज मैं पढ़ाऊंगा, आपको सोचना चाहिए सर आएंगे पढ़ाने, और आप सो गए, चलो ठीक है देख लेंगे। हो सकता है कोई ऐसा डाउट हो आप पूछते जो मैं तुरंत बता देता, हो सकता है जो चीज़ डाउट ऐसे हो जो नहीं बताए जा सकते तो उसका मैं उपाय बताता कि कैसे उसका उपाय होगा। आप सोचिए इस बात को, सोचिए कितना गंभीर मैटर है। और ऐसा नहीं हर साल क्वेश्चन आते हैं, तीन चार क्वेश्चन आ जाते हैं पंप से, मतलब HYDRAULIC MACHINE से चार चार क्वेश्चन आए हैं, मैंने देखा है पेपर, चार चार क्वेश्चन सिर्फ HYDRAULIC MACHINE से आए और आसान आसान क्वेश्चन आए, चार चार क्वेश्चन HYDRAULIC MACHINE से, दो तीन क्वेश्चन आपका ओसीएफ से आ जाता है, दो तीन क्वेश्चन। आप पेपर उठा के पिछले साल का देखिए और उसको आप मजाक में ले रहे हैं। सोचिए, मतलब ये शर्म आनी चाहिए। और यही रियलिटी है, मैं आपको बताऊं, that is the very reality, यही रियलिटी है जो मैं कोचिंग इंडस्ट्री लगभग लगभग 98% छोड़ दिया पढ़ाना। This is the reality, यही रियल वजह है, यही रियल है कि जो 98% मैंने कोचिंग इंडस्ट्री को छोड़ दिया पढ़ाना। सिर्फ 2% है कि मैं आता हूँ, पढ़ा देता हूँ, चला जाता हूँ, थोड़ा बहुत किसी बैच में पढ़ा दिया, पढ़ा दिया, बस ठीक। जैसे आपसे वादा किया था, सुमित सर ने कहा, मैंने वादा किया था इसलिए पढ़ा दिया, समझ रहे हैं ना, ये चीज़ है। इसलिए इंटरेस्ट नहीं लगता कि आजकल पूरा मार्केट हो गई दुनिया में, बच्चे को कोई मतलब नहीं, बस एडमिशन ले लिया, बस चल रहा है, टीचर भी प्रोफेशनल, ऐसे सब चल रहा है, बिजनेस चल रहा है। बट ये सब चीज़ें सोचो यार, हम लोग भी पढ़ते थे, हमारे भी टीचर थे यार, बढ़िया। चलिए आइए यहाँ पे देखते हैं, which one is not centrifugal pump, कौन सेंट्रीफ्यूगल पंप नहीं, ठीक है। I hope कि ये समझ गए हो क्या कहना चाह रहा था, turbine casing, diffuser casing, volute casing, ठीक है। आओ चलते हैं, ठीक है, आओ। The most widely use pump the lifting sewage, sewage को उठाने के लिए कौन सा पंप इस्तेमाल किया जाएगा? सीवेज को उठाना है, सीवेज, सीवेज जो कचरा आपको देखने को, जो सीवेज, तो सीवेज के लिए आप रेसिप्रोकेटिंग पंप नहीं इस्तेमाल कर सकते हो क्योंकि बहुत ज्यादा है, क्या है, गाढ़ा है, इसके लिए आप क्या यूज करेंगे, सेंट्रीफ्यूगल पंप। और जो इम्पलर होने चाहिए, जो इम्पलर इस्तेमाल करेंगे, ये क्लोज इम्पलर नहीं होगा, सेमी ओपन आप यूज कर सकते हैं। क्या यूज कर सकते हैं, सेमी ओपन तक आप इम्पलर यूज इस्तेमाल कर सकते हैं, समझ रहे हैं ना, ठीक। आइए यहाँ पर द एफिशिएंसी ऑफ पंपिंग, देखिए the efficiency of pumping set to assume to be, pumping set की इफिशियंसी मतलब पंप की इफिशियंसी नियर अबाउट कितना आपके पास होगी, जो पंपिंग सेट होते हैं उनकी इफिशियंसी नियर अबाउट कितना आप करीब जाएगी। तो जो पंपिंग सेट होती इसकी इफिशियंसी आप याद रखिएगा, इसकी इफिशियंसी लगभग पैंसठ से सत्तर परसेंट पंपिंग सेट की इफिशियंसी होती है, याद रखना, रिमेंबर रखना कि अगर आपसे पूछा जाए पंपिंग सेट, जो पंपिंग सेट होता है उसकी इफिशियंसी कितनी होती है, तो याद रखना ये आपका पैंसठ से सत्तर परसेंट इसकी इफिशियंसी होती है नियर अबाउट, ये याद रखना है आपको, ये वैल्यू आप याद रखिएगा, ठीक। ओके, आइए इम्पलर ऑफ सीवेज पंप। अब देखिए फिर आ गया कि सीवेज पंप का इम्पलर क्या होगा। मैंने अभी यही बात बोला कि सीवेज पंप का इम्पलर कैसा होता है, यही बात आपसे किया कि सीवेज पंप, जो सीवेज पंप होता है उसका इम्पलर कैसा होता है, बताइए, बोलो। देखो अगर देखो यहाँ पे ओपन इम्पलर, तो ओपन इम्पलर की बात करें तो आप याद रखना जो ओपन इम्पलर होता है ज्यादातर abrasive, abrasive material, abrasive flu या liquid, abrasive liquid with solid particle, जिसमें सॉलिड के पार्टिकल ज्यादा हो उसके लिए ओपन इम्पलर यूज करेंगे, ठीक। रेत, छोटे छोटे कंकड़, पत्थर, इनके लिए ओपन इम्पलर। श्राउडेड इम्पलर या इसको हम क्लोज इम्पलर बोलते हैं, क्लोज इम्पलर, ठीक, या इसको हम क्लोज इम्पलर बोलते हैं या श्राउडेड इम्पलर, ठीक है, ओके। अब इसको हम प्योर लिक्विड के लिए या बहुत कम, वेरी लेस विस्कस लिक्विड या कह सकते केमिकल, इन सब के लिए हम क्या करते हैं, इसको यूज करते हैं। अब सवाल उठता है सेमी ओपन। सेमी ओपन में याद रखना सेमी ओपन इम्पलर हम लोग इस्तेमाल करते हैं, जैसे paper pulp, paper pulp industry pulp या शुगर केन इंडस्ट्री में या मोलासेज सीरा, ठीक, paper pulp industry, sugar cane industry या मोलासेज, या आप कह सकते हैं सीवेज।
सीवेज में, इन सब चीजों मतलब काफी जो गाढ़ा है लेकिन सॉलिड के पार्टिकल उसमें नहीं है, सॉलिड के पार्टिकल नहीं है, काफी गाढ़ा नुमा है, तो उसमें हम यूज करते हैं, जैसे सीरा है और कह सकते हैं शुगर केन इंडस्ट्री में या पेपर पल्प इंडस्ट्री, सीवेज में सेमी ओपन हम इस्तेमाल करते हैं। तो ओपन हमेशा याद रखना, ओपन तब इस्तेमाल करेंगे जब सॉलिड के पार्टिकल बहुत ज्यादा होंगे, सॉलिड के जैसे बालू है इस तरीके से, तब इस्तेमाल करेंगे इसको, ठीक। और सराउंडेड या क्लोज इम्पेलर जैसे हॉट वाटर को, हॉट वाटर को निकाल पंप करना है, ठीक, प्योर लिक्विड को, लेस विस्कस है लिक्विड, उसको पंप करना है, तब हम इसको यूज करते हैं। क्या करते हैं, श्राउडेड या क्लोज इम्पेलर को इस्तेमाल करते हैं। फोटो एक बार आप गूगल पर जरूर देख लीजिएगा इसकी फोटो, ठीक है ना, इन सब की फोटो आप देख लेंगे तो बढ़िया है। तो सीवेज पंप आप याद रखना, सीवेज के लिए हम सेमी ओपन इस्तेमाल करते हैं और सेमी ओपन इसमें है नहीं, नन ऑफ दीज, ठीक, नन ऑफ दीज, समझ में आया ना, इसमें नन ऑफ दीज हो जाएगा, क्लियर। या इसको स-, इसमें और सैंड वाटर लिख सकते हो, ऐसा वाटर जिसमें बालू हो, सैंड वाटर ये भी कह सकते हो तो ज्यादा अच्छा होगा, सैंड वाटर, वही बात जो आपसे कह रहा था, ठीक। आइए, आइए फिर लिख रहा है, ये देखिए इसमें लिख रहा है क्वेश्चन, कह रहा है वाल्व प्रोवाइड इमीडिएटली, ये valve provide immediately above the pump, pump के ऊपर एक वाल्व प्रोवाइड किया जाता है immediately pump to reduce back surge या वाटर हैमर। वाटर हैमर से बचने के लिए हम लोग ये क्या यूज करते हैं, क्या एक वाल्व इस-, इस्तेमाल करते हैं। अरे वो वाल्व क्या कहलाता है, उसी वाल्व की वजह से हम लोग क्या करते हैं, प्रेशर को एक प्रकार से क्या करते हैं, रिड्यूस करते हैं, बैक टू सर्ज या वाटर हैमर। ये आपने पढ़ा होगा, ये आप बताइए क्या होगा, बताइए इस वाल्व को क्या बोलते हैं। या तो आप यहाँ पे आप प्रेशर रिलीफ वाल्व कह सकते हैं, प्रेशर रिलीफ वाल्व, या आप एक काम कह सकते हैं, या इसको आप रिफ्लेक्स वाल्व कह सकते हैं, या तो आप रिफ्लेक्स वाल्व यूज कर सकते हैं। तो कह रहा है valve provide immediately above the pump, pump के ऊपर एक वाल्व प्रोवाइड किया जाता है टू रिड्यूस बैक सर्ज या वाटर हैमर, वाटर हैमर से बचने के लिए। तो इसमें क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्स वाल्व, याद रखना, ठीक, एग्जाम में पूछता है। Suction lift of water supply pump is equal to, देखो सक्शन लिफ्ट क्या होती है, सुनिए सक्शन लिफ्ट क्या है, देखिए ये देखिए सक्शन लिफ्ट क्या होती है डियर, ये आपका और ये हो गया एच डी।
इसे कहा जाता है सक्शन हेड और इसे कहा जाता है डिलीवरी हेड, ठीक, या इसे सक्शन हाइट कहा जाता है, इसे डिलीवरी हाइट। आपसे पूछ रहा है suction lift of a water supply, तो लेंथ ऑफ सक्शन पाइप, देखो सक्शन लिफ्ट, यहां पर देखो क्या पूछा, सक्शन लिफ्ट, तो याद रखना सक्शन लिफ्ट का मतलब क्या होता है, सुनिए, सक्शन लिफ्ट का मतलब होता है सक्शन, एच एस, इसे सक्शन लिफ्ट बोलते हैं, सक्शन लिफ्ट। और सक्शन लिफ्ट को ही हम स्टैटिक हेड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्टैटिक हेड, ध्यान रखना। और ये किसके बराबर होता है? H S plus S D, जो मैं जानता हूं। इसमें लिखा है length of suction pipe, height of pump above the water level to, हाँ ए देखो, देखो क्या लिखा है, height of pump above the water level, देखो यही है हाइट ऑफ पंप, यहां वाटर लेवल है कि नहीं, ये देखो ये वाटर लेवल है, ये, ये वाटर का लेवल है, ठीक, ये वाटर का क्या है, लेवल है, ठीक। कह रहा height of pump above the water level, water level से कहां तक, जहां तक स्टोरेज रिजर्वायर, मतलब जहां पर पानी क्या किया जाएगा, स्टोर किया जाएगा। अगर पानी यहां पर आप लाके स्टोर कर रहे हो तो उसके लेवल तक ये हो जाएगा। देखो तो अगर कोई पूछता है suction lift of water supply pump is equal to, कह देना संप लेवल से, जहां से पानी आप संप कर रहे हो, ले जा रहे हो, और जहां ले जाके स्टोर कर रहे हो उसका जो लेवल है, उसकी जो हाइट होती है उसी को सक्शन लिफ्ट बोलते हैं, या इसी को स्टैटिक, स्टैटिक हेड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्टैटिक हेड। क्या बोलते हैं? स्टैटिक हेड, ठीक, ओवरऑल स्टैटिक हेड। और इसे क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं स्टैटिक सक्शन हेड, और इसे क्या बोलते हैं? स्टैटिक डिलीवरी हेड। समझ रहे हैं ना? तो अगर आपसे कहा जाए एचएस का मतलब क्या है, तो कहोगे सक्शन हेड लेकिन स्टैटिक। एसडी का मतलब क्या है? डिलीवरी हेड लेकिन स्टैटिक। क्लियर, इतनी बात क्लियर हो गई। तो सक्शन लिफ्ट का क्या मतलब है? इन दोनों का टोटल जो होता है उसको हम सक्शन लिफ्ट बोलते हैं, या इसी का नाम है स्टैटिक हेड नाम है। स्टैटिक हेड में दो आता है, एक सक्शन हेड भी आता है और एक डिलीवरी हेड भी आता है। बात क्लियर? बताओ कौन सा हो जाएगा, जल्दी से बताओ। 25 का बी क्लियर हो गया। चलो समझिएगा, ये हमारा स्टोरेज है, यहां से पानी ले जाके यहां स्टोर कर रहे हैं, इसका एक फ्री लेवल है। क्लियर? आइए अगला, ये देखिए अब मेरे दोस्त समझिए, अगर मान लो, देखो मान लो आपको, सुनिएगा मेरी बात को बहुत ध्यान समझिए, मैं क्या बोलने जा रहा हूं, ध्यान से समझना। जैसे सेंट्रीफ्यूगल पंप है, ठीक, इसके अंदर एक रोटेटिंग पार्ट है। क्या है? एक रोटेटिंग पार्ट। बहुत ध्यान समझना क्या बता रहा हूं, बहुत ध्यान से चीजों को सुनिए बस आप। ये रोटेट हो रहा है, ये क्या कहता है? ये कहता है कि हम वाटर को नचाएंगे। अच्छा भाई आप वाटर को नचाओगे, अच्छी बात है। कह रहा हम वाटर को नचाएंगे। अच्छा, कह रहा है कि हम एक न्यूटन द्रव को कितनी ऊर्जा देंगे? कह रहा है एक न्यूटन द्रव को ऊर्जा हम देंगे। ध्यान देना, कह रहा है कि वैसे जो रोटेटिंग पार्ट है, मेरी बात को समझना, बहुत ध्यान समझना, बहुत अच्छी बात बता रहा हूं, बहुत अच्छी बात। ये हमारा शाफ्ट है, ये शाफ्ट, शाफ्ट, शाफ्ट किससे कनेक्ट होगा? मोटर से। किससे कनेक्ट होगा? मोटर से। ठीक, शाफ्ट के पास पावर है। शाफ्ट किसको नचा रहा है? जो रोटर है, जो इंपेलर है, इंपेलर को नचा रहा है। तो इंपेलर के पास कितनी एनर्जी है, मेरी बात को समझो, इंपेलर के पास जो एनर्जी है वो कह रहा हूं एच ई है। क्या है? एच ई है, H E, H E, H E joule per newton. मतलब इंपेलर कह रहा है कि हम एक न्यूटन द्रव को, एक न्यूटन का मतलब होता है सौ ग्राम, एक न्यूटन द्रव को हम इतनी जूल ऊर्जा देंगे, ये इंपेलर कह रहा है। लेकिन होता क्या है कि जब इंपेलर एक न्यूटन द्रव को दे रहा होता है एनर्जी, इतना ऊर्जा, तो पानी और इंपेलर के वेंस के बीच में फ्रिक्शन होने के कारण, विस्कोसिटी के कारण कुछ एनर्जी का लॉस हो जाता है। मतलब इंपेलर ने क्या किया, इंपेलर ने इतनी ऊर्जा तो दिया, किसको देना चाह रहा है? पानी को। लेकिन एक्चुअली में जब पानी बाहर निकलेगा और केसिंग से होता होता जब यहां पे पहुंचेगा, यहां डिलीवरी पाइप यहां तक, ये तो केसिंग है, जब यहां पहुंचेगा तो कुछ उसका लॉस हो जाता है, लॉस हो जाएगा एनर्जी। तो कितना, जब एक न्यूटन द्रव यहां पहुंचा तो मैंने उससे पूछा तुमको कितनी एनर्जी इंपेलर ने दिया है, तो कहा कि हमको जो एनर्जी दिया गया है एच एम दिया गया है, एच एम दिया गया है। क्या दिया गया है? एच एम दिया गया है। मेरी बात समझ में? तो इंपेलर के पास इतनी ऊर्जा थी एक न्यूटन द्रव को देने के लिए, लेकिन जब उसने दिया तो क्या हुआ, फ्रिक्शन के कारण लॉस हो गया। कहां कहां? यहां इंपेलर में हुआ, उसके बाद केसिंग में कुछ ला, और जब यहां से केसिंग से निकलने लगा, डिलीवरी पाइप में जाने लगा, तो मैंने पूछा कितना एक न्यूटन द्रव के पास कितनी एनर्जी है, तो कहा एच एम है, एच एम है, मेरी बात। तो ये वैल्यू इससे क्या है, कम है। इसे कहा जाता है इंपेलर हेड, इसे कहा जाता है मैनोमेट्रिक हेड या वाटर हेड। क्लियर, मेरी बात समझ में? इसका मतलब पानी जब यहां से गया था, यहां से गया, तो उसके पास मान लो एक्स हेड था, कितना था एक्स, टोटल हेड कितना था एक्स, कितना टोटल हेड था एक्स, और जब निकला है तो उसके पास कितना हेड होगा टोटल, मान लो वाई, वाई है जब यहां से निकला, इसका मतलब है वाई में से एक्स घटा दें तो यही तो आपका एच एम होगा, एच एम होगा, क्योंकि ये एक्स तो खुद लेके एनर्जी जा रहा था पानी, पानी के पास एक्स एनर्जी खुद थी, एक्स मात्रा में एनर्जी, इंपेलर ने कितना दिया एच एम, तो एक्स प्लस एच एम, अब पानी के पास कितना हो गया वाई। इसका मतलब अगर मैं आपसे पूछूं कि एच एम बराबर क्या है तो लिख दोगे आप वाई माइनस एक्स, मतलब आउट, जब पानी आउट हुआ तब उसके पास हेड कितना है, और जब पानी एंट्री किया तब हेड, ये अगर अंतर घटा देंगे तो पता चल जाएगा कि इंपेलर ने पानी को कितना हेड दिया। बोले इसी को कहा जाता है मैनोमेट्रिक हेड। क्या बोला जाता है? मैनोमेट्रिक हेड। क्या बोला जाता है? मैनोमेट्रिक। इसका मतलब आप लिख सकते हैं कि मैनोमेट्रिक हेड, मैनोमेट्रिक हेड बराबर होगा H two minus H one, out, out, output पे जो आउटलेट है वहां पे माइनस इनपुट पे जो हेड है। अब इसको लिख सकते हैं, आउटपुट का मतलब हुआ यहां का प्रेशर कुछ होगा पी टू अपान गामा, वहां की वेलोसिटी कुछ होगी प्लस जेड टू, और माइनस लिख सकते हैं P one upon gamma plus V one square upon two G plus Z one. भाई एक बात बा-, बोल सकते हैं कि ये पॉइंट जो है जहां पर हेड एच वन बोल रहे हैं और यहाँ का हेड क्या बोल रहे हैं एच टू, जिसे हमने किस क्या लिखा था वाई, एच वन को क्या पहले लिखा था एक्स। अब भाई ये कुछ ऊंचाई होगी जेड वन, यहाँ पर कुछ वेलोसिटी होगी वी वन, यहाँ का कुछ प्रेशर होगा पी वन, ये हो गया, यहाँ का कुछ प्रेशर होगा P two, P two upon gamma, यहाँ की कुछ वेलोसिटी होगी V two square upon two G, इसकी यहाँ से ऊंचाई जेड टू, मान लो ये डाटम लाइन है तो क्लियर, इसी को हम मैनोमेट्रिक हेड बोलते हैं। अच्छा एच मैनो किसके बराबर होगा, ध्यान देना एच मैनो जो होगा मेरे दोस्त ये बराबर किसके होगा, याद रखना एच मैनो होगा जो एच ई है, मतलब जो रनर के पास हेड था, रनर ने पानी को दिया लेकिन नहीं मिला पूरा, क्योंकि कुछ क्या हो गया, लॉस हो गया। अब मेरे दोस्त एच ई को क्या बोलते हैं, आयलर हेड बोलते हैं, और इसकी वैल्यू आपने पढ़ा होगा V omega two U two upon G minus friction के कारण लॉस, कहां कहां, रनर में मतलब इंपेलर में और केसिंग में, तो फ्रिक्शन लॉस कहां, रनर में और केसिंग में, तो आपके इंपेलर में एच ए लिख सकते हैं, H F impeller plus H F casing, ये टोटल लॉस हुआ है। इसका मतलब जो आयलर हेड है, आयलर हेड यही होता है V omega two U two. Omega two क्या है, दूसरे पॉइंट पर, आउट पॉइंट पर जब पानी यहाँ से निकल रहा है तब वहां पे वायर वेलोसिटी है। You to क्या है, यहाँ पे टेंजेंशियल वेलोसिटी, इसे कहा जाता है आयलर हेड माइनस लॉसेज, इसके बराबर हो जाएगा। ठीक है साहब, इतनी बात तो समझ में आ गई, आपने ये सब बता दिया, मैनोमेट्रिक हेड क्या, आयलर हेड क्या, मतलब इम्पेलर हेड, बात समझ में आ गई। कुछ और बात बताओ, आइए आप मेरी बात को समझिए। मान लो मेरे दोस्त एक पंप है यहाँ पर, ये कह रही कि हम एक न्यूटन द्रव को एनर्जी कितना देंगे, कह रही है कि चार जूल एनर्जी देंगे। इसका मतलब कितना हेड देगा, चार मीटर। अब मान लो आप पानी को सोलह मीटर पहुंचाना चाहते हो, कितना पहुंचाना चाहते हो, मान लो बीस मीटर पहुंचाना चाहते हो। अब सोचिए, तो आप पहले एक न्यूटन द्रव को इसके पास भेजेंगे तो ये कितना देगा, ये कहेगा कि हम चार मीटर पानी को पहुंचा देंगे। फिर आपने, आप उसी पानी को क्या करोगे, आगे वाले में भेज दोगे, ठीक है ना, तो ये भी चार दे देगा। फिर आप आगे वाले को भेज दोगे, फिर आप आगे वाले को भेज दोगे। इसका मतलब ये हुआ, फिर आप इसका मतलब ये हुआ कि जो पंप हैं उनको आप सीरीज में कनेक्ट कर दो, मतलब इंपेलर जो हैं उनको किसमें कनेक्ट कर दो, सीरीज में। अगर इंपेलर को सीरीज में कनेक्ट कर दोगे तो डिस्चार्ज की वैल्यू तो नहीं बढ़ेगी, डिस्चार्ज तो वही रहेगा मेरे दोस्त, लेकिन जो हेड है वो बढ़ जाएगा। मतलब अब अगर यस टोटल की बात करें तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच इंटू एच एम हो जाएगा, लेकिन डिस्चार्ज क्या रहेगा, वही रहेगा। इसका मतलब अगर इंपेलर को हम सीरीज में लगा दें तो डिस्चार्ज तो वही जाएगा, लेकिन हेड क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। क्योंकि जो पानी यहां आएगा वो कितना एनर्जी देगा, चार, फिर वही पानी यहां आएगा वो भी चार दे देगा, वही पानी इस तरीके से क्या हो जाएगा, आगे बढ़ता जाएगा। इसलिए क्या होता है, देखिए कई फ्लोर की जब बिल्डिंगें होती हैं तो एक पंप यहाँ पे लगा देते इस फ्लोर पे, यहाँ से पानी एक पंप आगे वाले पे भेज देता, फिर आगे एक हम लगा देते पंप, इस तरीके से। इसका मतलब पंप को हम किस में कनेक्ट किए, सीरीज में। सीरीज का मतलब इसका, इससे जो आउटपुट मिला है, जो इससे डिस्चार्ज मिला है, वो उसका इनपुट डिस्चार्ज हो जाएगा। मतलब इसका जो इनपुट है, सॉरी, इसका जो, इसका पहले वाले का जो आउटपुट है, डिस्चार्ज है, इसका क्या हो जाएगा, इनपुट, और इसका जो आउटपुट इस, इसी तरीके से चलेगा। अब देखिए दूसरी बात, अब मान लीजिए मैं एक काम करूं, एक पंप यहां लगाऊं, एक पंप यहां लगाऊं, एक पंप यहां लगाऊं। अच्छा, इससे भी डिस्चार्ज क्यों जाए, इससे भी डिस्चार्ज क्यों जाए, और इससे भी डिस्चार्ज क्यों, ठीक। लेकिन इन सब का मैनोमेट्रिक हेड एच एम, एच एम का मतलब सब कह रहा है कि हम एनर्जी कितना देंगे, एच एम एच एम। अब फिर इससे निकल जाए, तो यार एक चीज बताओ, अब अगर इसको कनेक्ट कर दें तो टोटल डिस्चार्ज कितना मतलब क्यू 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 थ्री क्यू। लेकिन अगर यहां से एक न्यूटन द्रव जब आएगा तो इससे पूछेंगे तुम्हारे पास कितनी एनर्जी है, कहेगा एच एम। यहां से जो आएगा उससे पूछेंगे तो कहेगा एच एम, यहां से जो आएगा वो भी कहेगा एच एम। मतलब एच एम से ज्यादा उसके पास हेड नहीं होगा, इससे ज्यादा एनर्जी नहीं होगा। बस इसका मतलब है कि यहां डिस्चार्ज की वैल्यू बढ़ेगी, हेड की वैल्यू नहीं बढ़ेगी। इन सब को क्या बोला जाता है, पैरेलल में। क्या बोला जाता है, पैरेलल में। देखो यहाँ संप लेवल है, यहाँ से पानी जा रहा है, ऐसा नहीं लग रहा है, बचपन में आपने पढ़ा था। ये देखिए, ये सॉरी, ऐसा नहीं लग रहा है। ये देखिए, ये आपका कैसा कनेक्शन है, पैरेलल कनेक्शन दिख रहा है कि नहीं? जब आप रेजिस्टेंस पढ़े थे, पढ़े थे कि नहीं? इसका मतलब क्यू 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 डिस्चार्ज बढ़ जाएगा। इसका मतलब पैरेलल कनेक्शन अगर आप करते हैं तो डिस्चार्ज बढ़ जाएगा, लेकिन हेड की वैल्यू नहीं बढ़ेगी।